Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए gram samaj एवं विकास से संबंधित तथ्यों को घटना चक्र 2022 एडिशन से कवर किया जा रहा है। आज की इस वीडियो में चैप्टर नंबर सिक्स को कवर किया जाएगा। चैप्टर नंबर सिक्स बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि केंद्र व राज्य सरकार की ग्राम्य विकास से संबंधित योजनाओं से यहाँ पर तथ्य को कवर किया गया है। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। यदि आपने प्रीवियस पार्ट को नहीं कवर किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Playlist का लिंक मिल जाएगा, आप जाकर के कवर कर सकते हैं। जितने भी चैप्टर कराए गए हैं उनको आप कवर कर सकते हैं। पहली जो परियोजना है वो है कानपुर मेट्रो रेल परियोजना से संबंधित तथ्य है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 28 दिसंबर 2021 को कानपुर मेट्रो रेल उद्घाटन किया है। उन्होंने कानपुर मेट्रो रेल परियोजना का निरीक्षण किया और आईआईटी मेट्रो स्टेशन से गीता नगर तक मेट्रो में यात्रा भी की। कानपुर मेट्रो आईआईटी कानपुर से मोती झील तक लगभग कितना है तो 9 किलोमीटर तक विस्तारित है। उन्होंने बीना पनकी मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन परियोजना का भी उद्घाटन किया that time. और पाइपलाइन का विस्तार मध्य प्रदेश में बीना रिफाइनरी से लेकर कानपुर में पनकी तक है। कहाँ से कहाँ तक है? मध्य प्रदेश में बीना रिफाइनरी से लेकर के कानपुर में पनकी तक है। और पाइपलाइन से क्षेत्रवासियों को बीना रिफाइनरी के पेट्रोलियम उत्पादों का आसान जो है वो पहुंच प्राप्त होगी। अगली परियोजना है वाराणसी में विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन किया है 23 दिसंबर 2021 को, जिसमें कि उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण फूड पार्क कारखियां वाराणसी में बनास डेयरी संकुल की आधारशिला रखी। 30 एकड़ में भूमि में फैले इस डेयरी का निर्माण लगभग 475 करोड़ रुपए की लागत से किया जाएगा और इसमें प्रतिदिन 5 लाख लीटर दूध के प्रसंस्करण की सुविधा होगी। प्रधानमंत्री ने बनारस डेयरी से जुड़े 1.7 लाख से अधिक दूध उत्पादकों के बैंक खातों में लगभग 35 करोड़ रुपए का बोनस डिजिटल रूप से अंतरित किया भी है। प्रधानमंत्री ने दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ संयंत्र रामनगर वाराणसी के लिए बायोगैस आधारित विद्युत उत्पादन संयंत्र की आधारशिला भी रखी। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री ने राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की मदद से भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा विकसित एक पोर्टल और लोगो लॉन्च किया जो दुग्ध उत्पादों की अनुपालन मूल्यांकन योजना के प्रति समर्पित है। अगला है जमीनी स्तर पर भूमि के मालिकाना अधिकार से संबंधित समस्याओं में कमी लाने के एक अन्य प्रयास में प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के 20 लाख से अधिक निवासियों को केंद्रीय पंचायती राज मंत्रालय की स्वामित्व योजना के तहत ग्रामीण आवासीय अधिकार रिकॉर्ड घरौनी को भी वर्चुअल तौर पर वितरित किया। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने वाराणसी में 1500 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी किया।
प्रधानमंत्री का दौरा, तो 21 दिसंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रयागराज का दौरा किया और महिलाओं को विशेष रूप से ज़मीनी स्तर पर सशक्त बनाने के लिए आयोजित एक कार्यक्रम में भाग लिया। प्रधानमंत्री ने स्वयं सहायता समूहों के बैंक खातों में एक हज़ार करोड़ रुपए की धनराशि हस्तांतरित की, जिससे स्वयं सहायता समूहों की लगभग 16 लाख महिला सदस्यों को लाभ मिलेगा। धनराशि का यह ट्रांसफर दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत किया जा रहा है, जिसमें आठ जिसमें कि अस्सी हज़ार स्वयं सहायता समूह सामुदायिक निवेश कोष के अंतर्गत 1.1 लाख रुपए प्रति स्वयं सहायता समूह और साठ हज़ार स्वयं सहायता समूह चक्रीय निधि के फंड के रूप में पंद्रह हज़ार रुपये प्रति स्वयं सहायता समूह प्राप्त कर रहे हैं। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री बीस हज़ार व्यवसाय प्रतिनिधि सखियों that is BC सखियों के खातों में पहले महीने में मानदेय के रूप में चार हज़ार रुपये हस्तांतरित करके बीसी सखियों को प्रोत्साहन प्रदान किया। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत भी एक लाख रुपए से अधिक लाभार्थियों को कुल बीस करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि हस्तांतरित की और प्रधानमंत्री ने पूरक पोषण निर्माण की दो सौ दो इकाइयों की आधारशिला भी रखी। कन्या सुमंगला को आगे डिटेल में पढ़ेंगे, योजनाओं में मिलेगा आपको आगे। अगला है गंगा एक्सप्रेस वे परियोजना। तो 18 दिसंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के कहाँ से शाहजहांपुर में गंगा एक्सप्रेस वे की आधारशिला रखी। इसकी जो कुल लंबाई है पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर है और सिक्स लेन वाला एक्सप्रेस वे है। इसकी लागत छत्तीस हज़ार दो सौ करोड़ रुपए से अधिक बताई जा रही। वहीं पर मेरठ के बिजौली गांव से ये स्टार्ट होकर के प्रयागराज की जुदापुर दांडू गांव के निकट तक जाएगा। कितने जिलों से होकर गुजरेगा ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है अक्सर, तो याद रखना मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़, प्रयागराज से होकर गुजरेगा। यानी टोटल आप देखेंगे तो one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, total बारह डिस्ट्रिक्ट हैं। काम पूरा होने पर यह राज्य के पश्चिम और पूर्वी इलाकों को जोड़ने वाला उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे बन जाएगा। काम जब पूरा हो गया तो पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर। शाहजहांपुर में इस एक्सप्रेस वे पर वायुसेना के विमानों के आपातकालीन टेक ऑफ और लैंडिंग में सहायता के लिए साढ़े तीन किलोमीटर लंबी हवाई पट्टी भी बनाई जाएगी। अगला है प्रधानमंत्री द्वारा वाराणसी में श्री काशी विश्वनाथ धाम का उद्घाटन। तो इसका उद्घाटन जो है तेरह से चौदह दिसंबर 2021 को वाराणसी के दौरे पर रहे, तत्कालीन किए थे इन्होंने उद्घाटन। उन्होंने लगभग तीन सौ उनतालीस करोड़ रुपए की लागत से बने श्री काशी विश्वनाथ धाम के पहले चरण का उद्घाटन किया। परियोजना के पहले चरण में कुल तेईस भवनों का उद्घाटन किया गया है, तेईस भवनों। और ये भवन श्री काशी विश्वनाथ मंदिर आने वाले तीर्थयात्रियों को कई तरह की सुविधाएं प्रदान करेंगे, जैसे कि यात्री सुविधा केंद्र है, पर्यटक सुविधा केंद्र, वैदिक केंद्र, मुमुक्षु भवन, भोग भोगशाला है, सिटी म्यूजियम, दर्शक दीर्घा, फूड कोर्ट आदि हैं।
यह परियोजना अब लगभग पाँच लाख वर्ग फीट के विशाल क्षेत्र में फैली हुई है, जबकि पहले संभावित परिसर तकरीबन तीन हज़ार वर्ग फीट ही था। अगली परियोजना है सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना। तो इसका जो है ग्यारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बलरामपुर उत्तर प्रदेश में सरयू नहर पर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन किया है। यहाँ पर जो आपको याद रखना है, इस परियोजना के तहत जो कुछ खास यहाँ इम्पोर्टेंट नहीं है, है ना, बस उन्नीस सौ अठहत्तर में इस परियोजना का काम जो है वो शुरू हो गया था, लेकिन बीच में पूरा नहीं हो पाया, है ना। और यहाँ पर जो कहानियाँ दी हुई हैं इनको बिल्कुल नहीं पढ़ना आपको। यहाँ पर जो आपके काम की चीज़ें वो ये है कि जो परियोजना है सरयू परियोजना, ठीक है, इसमें जो है पांच नदियाँ शामिल हैं, घाघरा, सरयू, राप्ती, बाणगंगा और रोहिणी। इनको आपस में जोड़ने का प्रावधान किया गया है। यही आपके काम का है। आगे बढ़ते हैं। और इस परियोजना के तहत कौन-कौन से जिले लाभान्वित होंगे, तो बहराइच है, नौ जिले हैं टोटल, याद रखना सरयू परियोजना के तहत। उसी के आसपास यानी बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, सिद्धार्थनगर, बस्ती, संत कबीर नगर, गोरखपुर और महाराजगंज को लाभ मिलेगा। अगला है आपका नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 नवंबर 2021 को जेवर गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की आधारशिला रखी। उत्तर प्रदेश देश का पहला अकेला ऐसा राज्य बन गया है जहां पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। तो याद रखना, एग्जाम में अगर पूछा जा सकता है कि देश का ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं, अकेला राज्य, that is Uttar Pradesh. राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में यह दूसरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा। इससे इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दबाव को कम करने में मदद मिलेगी। यह भारत का पहला ऐसा हवाई अड्डा होगा जहां उत्सर्जन शुद्ध रूप से शून्य होगा। हवाई अड्डे के पहले चरण का विकास एक यानी दस हज़ार पचास करोड़ रुपए से अधिक की लागत से हो रहा है और यह तेरह सौ हेक्टेयर से अधिक हेक्टेयर पर फैला हुआ है। अगला है आपका आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना। तो तीन दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को उत्तर प्रदेश मंत्री परिषद ने चालू वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के से उत्तर प्रदेश में आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना को लागू किए जाने के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी है। भारत सरकार द्वारा उक्त योजना के अंतर्गत तीन प्रतिशत वार्षिक उत्पादन और सात वर्ष की अवधि हेतु प्रदान किए जाने के साथ साथ दो करोड़ रुपए तक के बैंक ऋण की गारंटी की सुविधा प्रदान की जाती है। वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस से वित्तीय वर्ष दो हज़ार इकतीस बत्तीस तक परियोजना का क्रियान्वयन किए जाने के फलस्वरूप राज्य सरकार पर समेकित रूप से बारह सौ बीस दशमलव बानवे करोड़ रुपए का व्यवहार संभावित है।
तो एग्जीक्यूशन का टाइम पीरियड जो है दोस्तों 10 साल का है, इसका याद रखना 21 से लेकर के 32 तक चलेगा, यानी इक्कीस बाईस से इकतीस बत्तीस तक। अगली जो योजना है उत्तर प्रदेश मातृभूमि योजना है। तो 10 नवंबर 2021 को उत्तर प्रदेश मंत्रिपरिषद ने उत्तर प्रदेश मातृभूमि योजना के क्रियान्वयन को संबंधी जो प्रस्ताव है अनुमोदित कर दिया है। उत्तर प्रदेश से बड़ी संख्या में लोग gramin parivesh से निकलकर देश के विभिन्न शहरों व विदेशों में कार्यरत हैं। ग्राम में निवासरत व बाहर गई सुविधाजन लोगों अपने गांव के विकास में अपना योगदान देना चाहते हैं, लेकिन कोई सुविधा व्यवस्थित प्लेटफॉर्म उपलब्ध न होने की वजह से वांछित स्तर पर सहयोग एवं योगदान प्रदान नहीं कर पा रहे हैं। यदि कोई व्यक्ति निजी संस्था किसी ग्राम पंचायत में विकास कार्य अवस्थापना सुविधा का विकास और पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रावधानिक कार्यों को कराना चाहते हैं या करना चाहते हैं और कार्य की लागत साठ प्रतिशत धनराशि वहन करने की इच्छुक हैं, तो शेष जो चालीस परसेंट है उसकी ग्रांट जो है वो राज्य सरकार से मिल जाएगी। वहीं पर उत्तर प्रदेश मातृभूमि योजना के तहत प्रभावी क्रियान्वयन के लिए उत्तर प्रदेश मातृभूमि सोसाइटी यानी इस योजना का जो योजना है इसका क्रियान्वयन एक सोसाइटी बनाकर जो है वो की जा रही है, that is Uttar Pradesh Matribhumi society. और जानते हैं कोई भी सोसाइटी अगर बनाई जाती है तो उसका सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत उसका पंजीकरण भी कराना ज़रूरी हो जाता है। और ये जो सोसाइटी बनेगी इस सोसाइटी की जो काउंसिल के गवर्निंग काउंसिल के जो अध्यक्ष होंगे वह मुख्यमंत्री होंगे, वहीं उपाध्यक्ष की अगर बात की जाए तो पंचायती राज मंत्री यानी पीआर होंगे। वहीं पर देखोगे तो उत्तर प्रदेश मातृभूमि सोसाइटी का पंजीकरण 1860 के तहत कराना ही चाहिए। बाकी अगला जो इम्पोर्टेंट तथ्य ये है कि सोसाइटी को 100 करोड़ रुपए की कार्पस फंड उपलब्ध कराया जाएगा, जिसका उपयोग किसी योजना हेतु राज्य के बजट की उपलब्धता होना होने पर किया जाएगा। 100 करोड़। उत्तर प्रदेश अधिवक्ता कल्याण निधि अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर में संशोधन किया गया है, तो बस इतना याद रखो, उत्तर प्रदेश अधिवक्ता कल्याण निधि अधिनियम कब का है? उन्नीस सौ चौहत्तर का है। क्या इंपॉर्टेंट किए गए हैं संशोधन, आप एक बार देख लो, बाकी कुछ खास आएगा नहीं आपके एग्जाम में इससे संबंधित। 10 नवंबर 2021 को उत्तर प्रदेश मंत्रिपरिषद ने संकल्प पत्र 2017 में की गई घोषणा के क्रियान्वयन हेतु उत्तर प्रदेश कल्याण निधि न्यासी समिति में पंजीकृत अधिवक्ताओं को पंजीकरण से 30 वर्ष पूर्ण करने पर लगभग 5,848 अधिवक्ताओं को 1.5 लाख रुपए से 5 लाख रुपए एक मुफ्त दिए जाने का उत्तर प्रदेश कल्याण अधिवक्ता कल्याण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर की धारा 13 में संशोधन प्रस्ताव स्वीकृति प्रदान करने की बात की है। तो 1.5 लाख रुपए से कितना बात की जा रही है? 5 लाख रुपए। That's it. आगे बढ़ते हैं। अगला है प्रदेश के युवाओं की तकनीकी सशक्तिकरण हेतु टैबलेट स्मार्टफोन वितरण योजना को स्वीकृति। तो 5 अक्टूबर 2021 को उत्तर प्रदेश मंत्रिपरिषद ने प्रदेश के युवाओं की तकनीकी सशक्तिकरण हेतु टैबलेट स्मार्टफोन वितरण योजना को स्वीकृति प्रदान कर दी है। लंबा चैप्टर है, 25 पेज का है, तो धैर्य बना के रखिए, जो इंपॉर्टेंट होगा उनको देखते चलिएगा, मैं बताता चलूँगा उतना ही इंपॉर्टेंट, बाकी कहानियाँ इंपॉर्टेंट नहीं है। साथ ही समय समय पर भविष्य में आने वाली व्यवहारिक कठिनाइयों के निराकरण हेतु योजना के अंतर्गत किसी भी संशोधन हेतु मुख्यमंत्री को अधिकृत किया गया है। इस निर्णय से राज्य सरकार पर प्राथमिक रूप से 3000 करोड़ रुपए का व्यय भार संभावित है।
मंत्रिपरिषद द्वारा प्रस्ताव पर अनुमोदन से प्रदेश के उच्च शिक्षा, तकनीकी शिक्षा, स्वास्थ्य शिक्षा, कौशल विकास प्रशिक्षण एवं आईटीआई तथा सेवा मित्र पोर्टल पर पंजीकृत कुशल युवा वर्ग तकनीकी रूप से सशक्त बनेंगे। प्रदेश के युवाओं को तकनीकी रूप से सशक्त बनाए जाने हेतु टैबलेट, स्मार्टफोन वितरित किए जाने की यह अभिनव योजना है। अगली जो योजना है, इंपॉर्टेंट योजना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर याद रखने हैं आपको कि प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना उनतीस सितंबर 2021 को इनकी अध्यक्षता में इसकी शुरुआत जो है प्रदान की गई है मंजूरी। ध्यान रखना है, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना शुभारंभ कब किया गया है तो उनतीस सितंबर 2021 को। साथ ही साथ यह जो योजना है वह पाँच वर्ष की लागू होगी, 21 से लेकर के 26 तक है, 21 बाईस से 25 26। इस योजना के माध्यम से सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में पका हुआ गर्म भोजन उपलब्ध कराया जाएगा और यह केंद्र प्रायोजित योजना है कक्षा एक से लेकर के आठ तक, कक्षा एक से आठ तक सभी स्कूली बच्चों को आच्छादित करेगी। ये भी इंपॉर्टेंट तथ्य है। साथ ही साथ ये योजना देश भर के ग्यारह दशमलव बीस लाख स्कूलों में पढ़ने वाले लगभग ग्यारह दशमलव अस्सी करोड़ बच्चे जो है वो लाभान्वित होंगे। यह जो योजना है पूर्व में चल रही मध्यान्ह भोजन यानी जो मिड डे मील योजना है उसका स्थान ले लेगी। प्राथमिक कक्षाओं हेतु प्रति स्कूल प्रति बच्चे के लिए सौ ग्राम तथा उच्च प्राथमिक कक्षाओं हेतु डेढ़ सौ ग्राम खाद्यान्न की आपूर्ति की जाएगी। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना है। बाकी इस योजना के तहत वित्तीय योजनाओं में क्या क्या केंद्र सरकार कितना खर्च, ये सब कुछ जरूरत नहीं। कुल व्यय देख लो एक सरसरी निगाह से कि एक लाख तीस हज़ार सात सौ चौरानबे की बात की जा रही, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अगला है आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन। तो 27 सितंबर 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का शुभारंभ किया है। तो याद रखना, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का शुभारंभ कब? 27 सितंबर 2021 को। उल्लेखनीय है कि प्रधानमंत्री ने 15 अगस्त 2020 को लाल किले के प्राचीर से आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की पायलट परियोजना की घोषणा की थी। विवरण क्या है कि जनधन, आधार, मोबाइल और सरकार की अन्य डिजिटल पहलुओं ने जो है वो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को क्या है संभव बनाया है। इस मिशन के अंतर्गत नागरिकों की सहमति से उनके स्वास्थ्य रिकॉर्ड तक पहुंच और आदान प्रदान को सक्षम बनाया जा सकेगा। मिशन के घटक दे रखे हैं, स्वास्थ्य आईडी है, है ना, ये सारी चीज़ें हैं, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, आगे बढ़ते हो। दूसरा दिया है स्वास्थ्य सेवा पेशेवर रजिस्ट्री, ये भी कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। स्वास्थ्य सुविधा रजिस्ट्री, ये भी कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। निजी स्वास्थ्य रिकॉर्ड प्रणाली, ये उसको भी नहीं कुछ करना है आपको। अगला कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए हैं, इनको देख लो एक बारी, याद रखना है। यहाँ से प्रश्न आपसे पूछे भी जा चुके हैं आप एग्जाम में। कार्यक्रम एवं प्रभाव मानदंडों की निगरानी की बात की जा रही है। कार्यक्रम का मानदंड है और निगरानी की आवृत्ति कब कब आपको निगरानी करनी है। जैसे कि बच्चों को परोसे गए मिड डे मील की नियमितता एवं पौष्टिकता की आपको जो निगरानी करनी है, जांच पड़ताल करनी है, वो दैनिक बेस पर करते रहना है। सामाजिक एवं लिंग समानता का प्रोत्साहन भी दैनिक बेस पर करना है। मिड डे मील पकाने, परोसने व उपभोग करने में स्वच्छता का भी ध्यान ध्यान आपको दैनिक बेस पर देना है। उत्तम गुणवत्ता के ईंधन सामग्री इत्यादि की समयबद्ध संरक्षण साप्ताहिक करनी है और विविध व्यंजनों का क्रियान्वयन ये आपको मासिक तौर पर करनी है। साथ ही साथ मिड डे मील की संपूर्ण गुणवत्ता का जो ध्यान रखना है और प्रत्येक माह कुछ विशेष जांचों का लक्ष्य होना चाहिए। साथ ही साथ जो अगला अध्ययन आपका प्रभाव मानदंड है कि विद्यालय स्तर पर बच्चों की न्यून भार की प्रतिशतता जो है आपको अर्धवार्षिक तौर पर आपको जांच पड़ताल करनी चाहिए। यह आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है 2015 के लेखपाल में। इसके बाद उपस्थिति की स्थिति यानी जो उपस्थिति है प्रेजेंटेशन की वो त्रैमासिक आपको चेक करते रहना अच्छे से। कार्य पूर्णता या पूर्णता की स्थिति वार्षिक तौर पर है और उपयुक्त तो मदों में यानी एक से लेकर के तीन तक के संबंध में बताया जा रहा है कि प्रत्येक का नमूना अध्ययन या पोषण संबंधी अध्ययन में दिशा निर्देशों में दी गई विभिन्न न्यूनताएं मुख्यतः न्यून भार एवं रक्त अल्पता की स्थितियां जो शामिल होंगी उनको आपको वार्षिक तौर पर निगरानी करते रहना है। तो ये इंपॉर्टेंट तथ्य है, याद रखना आपको। अब हम उत्तर प्रदेश की कुछ पूर्व में प्रमुख कल्याणकारी योजनाओं को देख लेते हैं। उसके बाद प्रीवियस ईयर में जो पूछे गए प्रश्न हैं योजनाओं से संबंधित उनको कवर कर लेते हैं। पहली योजना है सबला योजना। इसका शुभारंभ 22 फरवरी 2011 को राज्य के 22 जिलों में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में 11 से 18 वर्ष की जो किशोरियां हैं स्कूल नहीं जा सकती उनके लिए है, उनके स्वास्थ्य शिक्षा और कौशल संबंधी सुधार के लिए। तो याद रखना सबला योजना। शुरुआत कब है दोस्तों? बारह माफ कीजिएगा बाईस फरवरी 2011 है। कितने वर्ष की युवतियाँ शामिल है? तो 11 से 18 वर्ष की है। साथ ही साथ अगला जो योजना है आपकी वो है जनेश्वर मिश्र ग्राम योजना। इसकी शुरुआत 13 अगस्त 2012 को की गई है। अगली योजना है रानी लक्ष्मीबाई पेंशन योजना, जिसका शुभारंभ 9 जुलाई 2012 को किया गया है। अगली योजना है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया समग्र विकास योजना। इसकी शुरुआत 17 मई 2012 को की गई है। वहीं पर लोहिया ग्रामीण आवास योजना, जिसकी शुरुआत 24 मार्च 2013 को की गई है। अगली योजना है हौसला पोषण योजना, इसकी शुरुआत 15 जुलाई 2016 को की गई है। अगली है राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, जो कि गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों के लिए योजना का शुभारंभ केंद्र सरकार द्वारा 1 अक्टूबर 2007 को किया गया है। अगली योजना है समाजवादी एम्बुलेंस सेवा योजना, जिसकी शुभारंभ 14 सितंबर 2012 को किया गया था। नया सवेरा विकास योजना है, जिसकी शुरुआत 18 अगस्त 2012 से की गई है। आरंभ में इस योजना के तहत ब्याज रहित ऋण प्रदान किया जाता है। अब इस योजना का नाम जो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर विकास योजना कर दिया गया है।
अगला है शिक्षा का अधिकार कानून 2009, तो यह उत्तर प्रदेश में 27 जुलाई 2011 से पूर्णतः जो है लागू है। उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्र योजना की शुरुआत कब हुई है? तो कल्याण सिंह के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्रित्व काल में जो है वर्ष 2001 में जो है शुरुआत की गई है। वहीं पर उत्तर प्रदेश में 2 फरवरी 2006 से पंचायत मित्र योजना की भी शुरुआत की गई है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना का शुभारंभ कब किया गया है? तो अगस्त 2004 में किया गया था। अनुसूचित जाति एवं जनजाति की बालिकाओं को बीमा कवच प्रदान करने हेतु दो हज़ार छः सात में बालिका श्री योजना की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट है समाजवादी पेंशन योजना का शुभारंभ कब हुआ है? तो याद रखना है 5 नवंबर 2014 को। महिलाओं से संबंधित स्वयं सिद्धा योजना का शुभारंभ वर्ष दो हज़ार दो तीन में हुआ है। वहीं पर तीस हज़ार रुपये की वार्षिक चिकित्सा मदद वाली जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना है वह एक अप्रैल 2008 से उत्तर प्रदेश में प्रारंभ की गई है। नेक्स्ट है बीपीएल परिवार में वयस्क विवाह प्रोत्साहन एवं कन्या भ्रूण हत्या रोकने हेतु 4 फरवरी 2009 को महामाया गरीब बालिका आशीर्वाद योजना का प्रारंभ किया गया है। अगली जो योजना है वो है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली बालिकाओं के लिए बालिका समृद्ध योजना अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे में शुरुआत की गई थी। सावित्रीबाई फुले बालिका शिक्षा मदद योजना 4 फरवरी 2009 को शुरुआत की गई। ग्रामीण क्षेत्रों में जच्चा बच्चा को वाहन सुविधा उपलब्ध कराने हेतु 1 फरवरी 2009 से संजीवनी परिवहन योजना की शुरुआत की गई और 10 से 19 वर्ष की बालिकाओं हेतु दिसंबर 2008 में सलोनी स्वास्थ्य किशोरी योजना की भी शुरुआत की गई थी। अगली है व्यापारिक दुर्घटना बीमा योजना जो कि नवंबर 2008 में आरंभ किया गया, जिसके तहत दुर्घटना मृत्यु होने पर 4 लाख रुपये की सहायता राशि दी जाती है। अगली योजना है अंबेडकर समग्र ग्रामीण विकास योजना, जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, आगे डिटेल में देखोगे इन सबको। इसका आरंभ 14 सितंबर 2007 ईस्वी को किया गया था और वर्ष 2007-8 में आदर्श नगर योजना की शुरुआत की गई थी। तो उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का शुभारंभ कब है? तो 10 सितंबर 2005 में किया गया था। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 का औपचारिक रूप से जो शुभारंभ हुआ है वह 1 मार्च 2016 को किया गया है। अब योजनाओं से संबंधित जितने भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं यहाँ पर हम कवर करते चलते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है, तो इस बुक की खासियत यही है कि अच्छे खासे नोट भी दिए गए हैं, साथ ही साथ आपको जो जिस चैप्टर से जो पूछे गए प्रश्न हैं उनको भी अच्छे से कवर किया गया है व्याख्या के साथ। पहला प्रश्न है कि अंबेडकर विशेष रोजगार योजना की अंतर्गत परियोजना की जो इकाई लागत है वह कितने रुपए से कम नहीं होनी चाहिए? तो यहाँ पर आपका आंसर जाएगा पचास हज़ार रुपये, ऑप्शन डी।
अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत परियोजना की औसत इकाई लागत अस्सी हज़ार रुपये या इससे अधिक भी हो सकती है, परंतु पचास हज़ार रुपये से कम किसी भी हाल में नहीं हो सकती। अगला प्रश्न है, यहाँ पर डॉट डॉट फिल करना है कि किसने सामाजिक वानिकी योजना की कुशल कार्य प्रणाली के लिए कृषि के डेटाबेस की समस्या का समाधान करने की पहल है। ये सब जो जितने भी एमसीक्यू कराए गए हैं ये सारे क्वेश्चन कवर देखने को आपको मिले होंगे। यहाँ पर सही ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, राष्ट्रीय सूचना केंद्र सुल्तानपुर ने सामाजिक वानिकी योजना की कुशल कार्य प्रणाली के लिए केंद्र के डेटाबेस की समस्या का समाधान करने की पहल की है, that is national informatics centre. अगला जो प्रश्न है कि इंदिरा आवास योजना जो कि एक केंद्र समर्थित योजना है, राज्य सरकार के साथ लागत सहभाजन कितना है, यानी इंदिरा आवास योजना के तहत राज्य सरकार कितना खर्च करती है और केंद्र सरकार, तो केंद्र सरकार का जो खर्च होता है वो पचहत्तर परसेंट जबकि पच्चीस परसेंट जो है वो राज्य सरकार खर्च करती है, तो ऑप्शन बी यहाँ सही जवाब होगा। इंदिरा आवास योजना के अंतर्गत वित्त पोषण पद्धति केंद्र और राज्य के बीच पचहत्तर और पच्चीस के आधार पर है। वर्ष 2021 में इस योजना के अंतर्गत निर्माण सहायता की अधिकतम जो सीमा मैदानी क्षेत्रों के लिए प्रति इकाई है वह 1.2 लाख रुपए है और पहाड़ी दुर्गम क्षेत्रों के लिए देखेंगे तो 1.3 लाख रुपए प्रति इकाई है। यानी जो आवास मिलता है वो वन पॉइंट एक लाख बीस हज़ार का, जबकि पहाड़ी और दुर्गम क्षेत्रों में देखेंगे तो एक लाख तीस हज़ार रुपया मिल जाता है। अगली जो योजना पूछी गई कि एन आर ई जी पी का पूर्ण रूप बताना है, तो सिंपल सी बात होगा national rural employment guarantee programme है, यानी ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम है ना, national rural employment guarantee programme. That's it. आगे बढ़ते हैं। घरेलू व्यक्तिगत और सौर जल हीटर के लिए आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश राज्य में क्या प्रोत्साहन दिया जाता है? यह प्रश्न जैसे कि जो साढ़े बारह सौ एम सी क्यू कराया गया है, देखे होंगे आप एग्जामपुर वाला जो वीडियो चैनल पर है, वहाँ पर जो आंसर दिए गए उनके बुक में दिए गए छोड़ दिए गए, जो कि वास्तविक जो आंसर होता है वो बट्टा होता है, रिबेट होता है। Rebate is the correct answer, ये ऑप्शन भी सही जवाब होगा। वहाँ पर गलत दिया था तो वहाँ पर रेक्टिफिकेशन करवाया गया है। यदि कोई उपभोक्ता सौ लीटर या अधिक का सोलर वाटर हीटर संस्थापित करता है तो उसे Uttar Pradesh power corporation limited विद्युत बिल में प्रतिमाह सौ रुपये या वास्तविक बिल जो दोनों में कम हो रिबेट प्रदान करता है। यानी अगर वास्तविक बिल आपका अगर दो सौ रुपये है तो छूट जो है आपको सौ रुपये ही मिलेगी अधिकतम, ठीक है। वही बात यहाँ पर की गई है, जो दोनों में कम हो वह प्रदान की जाती है। यदि आपकी छूट नब्बे रुपये है तो नब्बे रुपया ही मिलेगा, सौ रुपया नहीं, यानी मैक्सिमम सौ रुपये।
अगला है प्रश्न कि मध्याह्न भोजन कार्यक्रम के अंतर्गत विद्यालय स्तर पर बच्चों के न्यून भार की प्रतिशतता का जो आकलन है किस आवृत्ति पर किया जाना चाहिए, तो अभी करके आ रहे हो, इससे संबंधित टॉपिक यहाँ पर सही जवाब होगा अर्धवार्षिक तौर पर, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि जो मनरेगा है इसके अंतर्गत जो सामग्री मटेरियल है यानी ईंट बालू सीमेंट वगैरह जो मिलाया मंगाया जाता है उसमें जो रेशियो है वह कितना राज्य सरकार खर्च करती है और केंद्र सरकार। तो केंद्र सरकार इसमें खर्च करती है पचहत्तर रुपये और पच्चीस रुपये खर्च करती है राज्य सरकार, तो पचहत्तर और पच्चीस का रेशियो होगा। जबकि वहीं पर अगर मटेरियल नहीं है, मजदूरी वगैरह है, तो उसमें आप देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट खर्च करती है। अगला है आपका अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत सामान्य श्रेणी लाभार्थियों के लिए उपलब्ध इकाई लागत प्रतिशतता या अधिकतम आर्थिक सहायता धनराशि क्या है। तो यहाँ पर अमाउंट जो है वो परसेंटेज पच्चीस है, जबकि अमाउंट की राशि वो साढ़े सात हज़ार रुपये, ऑप्शन सी है करेक्ट आंसर। जबकि वहीं पर अगर बात की जाती अनुसूचित जाति और जनजाति की तो प्रतिशत होता तैंतीस और अधिकतम आर्थिक सहायता की राशि वो दस हज़ार रुपये होती साढ़े सात की जगह। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम N R D W P के अंतर्गत दो हज़ार बाईस तक देश के हर ग्रामीण व्यक्ति को उनके घरेलू परिसरों में या उनके घरों में क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर दिशा में पचास मीटर की दूरी से कम पर कितने लीटर प्रतिदिन पेयजल उपलब्ध होना चाहिए। इसका जो मानक है वो सत्तर लीटर प्रतिदिन है। कितना? सत्तर लीटर प्रति व्यक्ति है, लेकिन अधिकतम सरकार चाहे तो सौ भी कर सकती है, लेकिन मिनिमम सत्तर से कम नहीं। राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम के अंतर्गत वर्ष दो हज़ार बाईस तक देश भर में हर ग्रामीण व्यक्ति को उनके घरेलू परिसरों में या उनके घरों से क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर दिशा में पचास मीटर की दूरी पर कम से कम सत्तर लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन पेयजल उपलब्ध कराना चाहिए। अगला प्रश्न है कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत दो हज़ार नवंबर चौदह में जो उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने का प्रावधान किया था, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं, वैसे छः हज़ार तत्कालीन रहा है, छः सौ पचासी करोड़, ठीक है। अब बजट जो आपका बजट आएगा उस हिसाब से आपको पढ़ना होगा। एग्ज़ाम के पहले बजट आता है तो आपको बजट, नया बजट के आपको देख के जाना है कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत कितना बजट में आवंटित राशि है। इसके तहत अगर नहीं आता है तो आपको दो हज़ार इक्कीस बाईस को ही याद रखना है, जो कि है नौ हज़ार नौ सौ चौरानबे करोड़। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में किस वर्ष में M G N R I G A that is M G NREGA का प्रारंभ किया गया है, तो उत्तर प्रदेश में जो प्रारंभ किया गया दो हज़ार छः में। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है एस जी एस वाई का पूर्ण रूप आपको बताना है। यहाँ पर सही जवाब होगा स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, ऑप्शन सी। और स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना की शुरुआत जो है एक अप्रैल दो उन्नीस सौ निन्यानबे को की गई थी, that's it. अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश राज्य के वित्तीय स्वास्थ्य की देखरेख तथा सरकारी लेन देनों में पारदर्शिता लाने के लिए कौन सी वेबसाइट तैयार की गई है? आपका आंसर होगा कोषवानी। क्या होगा? कोषवानी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि बीपीएल सूचियों से छूटे हुए बीपीएल परिवारों को लाभ पहुंचाने के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? तो वह है समाजवादी पेंशन, समाजवादी आवास योजना। ऑप्शन यहाँ पर माफ़ कीजिएगा, इसका आंसर ये होगा डी, मुख्यमंत्री महामाया गरीब आर्थिक मदद योजना है। ठीक है, option D is the correct answer होगा। क्या है कि मुख्यमंत्री महामाया गरीब आर्थिक मदद योजना बीपीएल सूचियों से छूटे हुए बीपीएल परिवारों को लाभ पहुंचाने के लिए प्रारंभ की गई थी और इस योजना के तहत प्रतिमाह प्रति व्यक्ति तीन सौ रुपया जो है प्रदान किए जाने की योजना थी। अगला प्रश्न है कि मध्याह्न भोजन जो मिड डे मील प्रोग्राम के अंतर्गत मध्याह्न भोजन के पकाने, परोसने या उपभोग करने में स्वच्छता का जो ध्यान रखने की बात की जा रही है वह किस बेसिस पर करनी चाहिए, महीना या छः महीने पर या रोजाना या साप्ताहिक? तो इसका आंसर होगा आपको रोजाना करना है, दैनिक बेसिस पे। अगला प्रश्न है कि सामाजिक वानिकी कार्यक्रम का उद्देश्य निम्नलिखित में से सभी क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण है, किसके सिवाय? तो वह है नगरीय औद्योगिक संपदाओं के सिवाय, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न आपका आ रहा है कि कुटीर ज्योति योजना से संबंधित निम्न में से कौन सा कार्यक्रम संबंधित है कुटीर ज्योति योजना से? तो यहाँ पर जो संबंध है वो है ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को विद्युत उपलब्ध कराना इस योजना का उद्देश्य है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही जवाब होगा। और इसी के साथ सत्रह जो प्रश्न पूछे गए योजनाओं से संबंधित रहे हैं उनको आपने कंप्लीट कर लिया है। बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर। चलिए अगली योजना है आपकी प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण एवं मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण। आठ दिसंबर 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को मार्च 2021 के बाद भी मार्च 2024 तक जारी रखने की मंजूरी प्रदान की गई है। तो याद रखना है इसका जो टाइम पीरियड है वो बढ़ा दिया गया है। कब है? मार्च 2024 तक है। इस योजना को मार्च 2024 तक जारी रखने से यह सुनिश्चित होगा कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत 2.95 करोड़ आवासों की समग्र लक्ष्य के अंतर्गत शेष एक सौ पचपन दशमलव सात पाँच लाख परिवारों को बुनियादी सुविधाओं से युक्त पक्के मकानों के निर्माण के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। उनतीस नवंबर 2021 तक इस योजना के तहत कुल 2.95 करोड़ आवासों के लक्ष्य में से 1.65 करोड़ आवासों का निर्माण किया जा चुका है। 1 सितंबर 2021 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इस योजना की पाँच लाख इक्यावन हजार लाभार्थियों की आवासों का गृह प्रवेश या चाबी वितरण कार्यक्रम संपन्न हुआ था। इस योजना के तहत इन पूर्ण आवासों की कुल जो लागत है वो छः हजार छः सौ सैंतीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए रही है। नेक्स्ट टॉपिक है कि वर्तमान में संचालित कुछ अन्य महत्वपूर्ण योजनाएं। पहला है उत्तर प्रदेश गोपालक योजना।
इस योजना के माध्यम से गोपालक को ऋण मुहैया कराया जाएगा, जिसके माध्यम से लाभार्थी 10 से 12 गाय का पशुपालन कर सकता है। 10 से 12 लाभार्थी गाय या भैंस में से किसी को भी पाल सकता है और इस योजना का लाभ उठाने के लिए पशु दुधारू होना अनिवार्य है। इसके अलावा इस योजना के माध्यम से लाभार्थी अपनी खुद का डेयरी फार्म भी खोल सकता है। उत्तर प्रदेश शादी अनुदान योजना, राज्य के गरीब नागरिकों के लिए इस योजना का शुभारंभ किया गया है। इस योजना के माध्यम से कन्या की शादी होने पर इक्यावन हजार रुपये की राशि प्रदान की जाती है। वह सभी नागरिक जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करते हैं वह उत्तर प्रदेश शादी अनुदान योजना का लाभ प्राप्त करने के पात्र हैं। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश आसान किस्त योजना। इस योजना के माध्यम से उत्तर प्रदेश के सभी नागरिक जो आर्थिक रूप से कमजोर होने की वजह से बिजली का बिल जमा करने में असमर्थ हैं, उनको किस्तों में बिजली का बिल जमा करने की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। शहरी उपभोक्ता अपना बिल 12 किस्तों के माध्यम से भर सकता है, जबकि ग्रामीण उपभोक्ता अपना बिल 24 किस्तों के माध्यम से भर सकता है। नेक्स्ट है बीसी सखी योजना। इस योजना के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्र में महिलाओं के माध्यम से बैंकिंग सेवाएं जो है मुहैया कराई जाएंगी। यह बैंकिंग सेवाएं डिजिटल डिवाइस के माध्यम से प्रदान की जाएंगी और यह डिजिटल डिवाइस खरीदने के लिए महिलाओं को पचास हजार रुपये की धनराशि मुहैया कराई जाएगी। इसके अलावा महिलाओं को छः महीने तक प्रति माह चार हजार रुपये की धनराशि भी वेतन के रूप में प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश मिशन शक्ति अभियान। उत्तर प्रदेश मिशन शक्ति अभियान को उत्तर प्रदेश की महिला एवं बेटियों को स्वावलंबी एवं सुरक्षित बनाने के उद्देश्य से किया गया है। इस अभियान के माध्यम से प्रदेश की महिलाओं को जागरूक किया जाता है, जिससे कि उनको अपने अधिकारों से संबंधित जानकारी प्राप्त हो सके। इसके अलावा महिलाओं के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम का भी संचालन किया जाता है। अगली योजना है राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ योजना। इस योजना के माध्यम से यदि गरीब परिवारों के एकमात्र आय अर्जित करने वाले सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो इस स्थिति में परिवार के सदस्य को तीस हजार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। अगली जो योजना है वह उत्तर प्रदेश भाग्य लक्ष्मी योजना है। उत्तर प्रदेश भाग्य लक्ष्मी योजना के अंतर्गत राज्य की आर्थिक रूप से गरीब परिवार की बेटियों के जन्म होने पर पचास हजार रुपये की आर्थिक सहायता राज्य सरकार द्वारा प्रदान की जाएगी और बेटी की मां को भी इक्यावन सौ रुपये की धनराशि वित्तीय सहायता के रूप में प्रदान किए जाएंगे।
जब लड़की छठवीं कक्षा में जाएगी तो माता-पिता को तीन हजार रुपये, आठवीं कक्षा में पाँच हजार रुपये और कक्षा दस में सात हजार रुपये और बारहवीं कक्षा में आठ हजार रुपये दिए जाएंगे। इस योजना के अंतर्गत लड़की के इक्कीस वर्ष की आयु पूर्ण होने तक लड़की के माता-पिता को दो लाख रुपए की कुल धनराशि वित्तीय सहायता के रूप में भी प्रदान की जाएगी। अगली जो योजना है वो आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना है। तो 2 सितंबर 2021 को इस योजना का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के समक्ष प्रस्तुतिकरण किया गया। राज्य सरकार द्वारा प्रत्येक विकास खंड में एक एफपीओ के गठन का लक्ष्य भी रखा गया। इस योजना के माध्यम से कृषि एवं पारदर्शी क्षेत्रों में रोजगार अवसरों में वृद्धि तथा राज्य के प्रत्येक विकास खंड में कृषक उत्पादक संगठनों के गठन की प्रक्रिया में तेजी लाई जाएगी। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना, इसकी शुरुआत 29 मई 2021 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण निराश्रित हुए बच्चों के भरण पोषण, शिक्षा और सुरक्षा के लिए उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना की घोषणा की है। इस योजना का लाभ उन बच्चों को प्राप्त होगा जो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं, साथ ही साथ जिनके माता-पिता अथवा माता या पिता विधिक अभिभावक आय अर्जित करने वाले अभिभावक की मृत्यु कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण हुई 1 मार्च 2020 के बाद जो मृत्यु हो गई है, है ना। देखा आपने कि जो विधिक यानी जो कानूनी माता पिता हों यानी जो गार्जियन होंगे, उनकी भी यदि मृत्यु हो जाती है तो वो लाभार्थी होंगे इस योजना के अंतर्गत। इस योजना के अंतर्गत 0 से 18 वर्ष की आयु वर्ग के वर्ग के बच्चों जो कि उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं, इसके पात्र होंगे। इस योजना के तहत उत्तर प्रदेश सरकार के उत्तर प्रदेश सरकार बच्चे के वयस्क होने तक उनके अभिभावक अथवा देखभालकर्ता को प्रतिमाह चार हजार रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। इस योजना के तहत परिवार की वार्षिक आय सीमा मूलतः 2 लाख रुपए निर्धारित की गई थी, जिसे जून 2021 में बढ़ाकर 3 लाख रुपए कर दिया गया है। यानी इस योजना के तहत वही लाभार्थी इनमें होंगे जिनकी जो वार्षिक आय है वह 3 लाख रुपए है। साथ ही बच्चे की मां के जीवित होने पर उन्हें निराश्रित महिला पेंशन एवं अन्य पात्र योजनाओं का लाभ भी प्राप्त होगा। 10 वर्ष से कम उम्र के ऐसे बच्चे जिनका कोई अभिभावक या परिवार नहीं है, ऐसे सभी बच्चों को प्रदेश सरकार द्वारा भारत सरकार की सहायता से और अपने संसाधनों से संचालित राजकीय बाल गृह में देखरेख के लिए रखा जाएगा। अनाथ हुए बच्चों अथवा बच्चियों को भारत सरकार द्वारा संचालित कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों, आवासीय एवं राजकीय बाल गृह तथा अटल आवासीय विद्यालयों में कक्षा 12 तक की मुफ्त शिक्षा की व्यवस्था भी की जाएगी।
निराश्रित बालिकाओं की 18 वर्ष की आयु के बाद शादी हेतु प्रदेश सरकार एक लाख एक हजार रुपये प्रदान करेगी। उच्चतर माध्यमिक तथा व्यावसायिक शिक्षा ग्रहण कर रहे 18 वर्ष की आयु तक के बच्चों को टैबलेट, लैपटॉप वितरित किया जाएगा। बच्चों की चल अचल संपत्तियों की सुरक्षा भी की जाएगी। अगली जो योजना है वो उत्तर प्रदेश कोविड इमरजेंसी वित्त पोषण योजना है। तो 15 मई 2021 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल ने उत्तर प्रदेश कोविड इमरजेंसी वित्त पोषण योजना को मंजूरी प्रदान की है। इस योजना के तहत उत्तर प्रदेश में कोविड से संबंधित आवश्यक सामग्री के विनिर्माण की चालू इकाइयों का विस्तार तथा नई इकाइयां स्थापित करने पर राज्य सरकार वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। इस योजना के तहत पात्र इकाइयों को प्लांट, मशीनरी और यंत्रों की स्थापना हेतु कुल व्यय का 25% या अधिकतम 10 करोड़ रुपए तक की वित्तीय सहायता की कैपिटल सब्सिडी के रूप में प्रतिपूर्ति की जाएगी। जीएसटी एमएसएमई योजना के तहत भुगतान की गई राशि की प्रतिपूर्ति भी राज्य सरकार द्वारा की जाएगी। यह वित्तीय सहायता इकाई की कार्यरत योजना के दावे के आधार पर दी जाएगी। यह योजना वर्तमान में कार्यरत औद्योगिक इकाइयों और नई स्थापित होने वाली उन इकाइयों पर प्रभावी होगी जो कोविड से संबंधित आवश्यक सामग्री के लिए अपनी वर्तमान क्षमता में वृद्धि करेगी या इस क्षेत्र में नई इकाई स्थापित करने की इच्छुक है। यह योजना अधिसूचना जारी होने के एक वर्ष तक प्रभावी रहेगी। पात्र इकाइयों के लिए रिवॉल्विंग फंड बनाया जाएगा और उन्हें उत्तर प्रदेश सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम यानी स्थापन एवं संचालन सरलीकरण अधिनियम 2020 के अंतर्गत बहत्तर घंटे में एनओसी प्रदान की जाएगी। केंद्र सरकार से संबंधित एनओसी दिलवाने में फास्ट ट्रैक मोड भी मदद की जाएगी। योजना का लाभ लेने हेतु पात्र इकाई को किसी भी कमर्शियल बैंक या सीडीबी में आवेदन करना होगा। अगली जो योजना है वो शहरी प्रवासियों के लिए किफ़ायती किराए की आवास योजना है। तो योजनाओं से संबंधित कुछ खास उद्देश्य याद रखना है और साथ ही साथ डेट जरूर याद रखना है। तो 26 मार्च 2021 को शहरी प्रवासियों के लिए किफ़ायती किराए की आवास योजना की शुरुआत की गई है। तो 26 मार्च 2021 को उत्तर प्रदेश सरकार ने छात्रों, शहरों में रहने वाले गरीब लोगों और शहरी प्रवासियों के लिए किफ़ायती किराए की आवास और परिसर योजना के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है।
इस योजना के अंतर्गत विधवाओं, कामकाजी महिलाओं और अल्पसंख्यकों, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों एवं अन्य पिछड़े वर्ग के लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी। यह योजना लाभार्थियों के लिए किराए के आवास परिसरों के निर्माण, संचालन और रखरखाव के लिए निजी और सार्वजनिक संस्थानों की भागीदारी को बढ़ावा देने हेतु प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत लागू की जाएगी। अगली जो योजना है मुख्यमंत्री प्रवासी श्रमिक उद्यमिता विकास योजना है। इस योजना का उद्देश्य कोरोना महामारी के कारण देश में लागू लॉकडाउन के फलस्वरूप विभिन्न प्रदेशों से वापस आए श्रमिकों एवं कामगारों की रोजगार एवं स्वरोजगार उपलब्ध कराना है। इस योजना के लिए बजट 2021-22 में 100 करोड़ रुपए का प्रावधान भी किया गया है। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि मुख्यमंत्री प्रवासी श्रमिक उद्यमिता विकास योजना के अंतर्गत बजट 2021-22 में कितने रुपए का आवंटन किया गया है, तो 100 करोड़ रुपए है। वैसे बजट बजट जो नया बजट होगा आपका 22-23, उसी के हिसाब से आपके प्रश्न आने वाले हैं, क्योंकि बजट के बाद ही आपका जो है वो एग्ज़ाम होगा, पूरी की पूरी जो है वो संभावना है। इस योजना के अंतर्गत स्वरोजगार स्थापित करने के लिए ग्रामीण श्रमिक महिलाओं को 10 लाख रुपए तक की ऋण राहत सहायता राशि जो है वो बिना किसी ब्याज की प्रदान की जाएगी। वहीं पुरुष श्रमिकों को 4% की ब्याज दर से 10 लाख रुपए तक का ऋण भी प्रदान किया जाएगा। अगली योजना है मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना। उत्तर प्रदेश बजट 2021-22 में महिलाओं और बच्चों में कुपोषण की समस्या से निपटने हेतु मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना की शुरुआत की गई है। यह योजना वित्तीय वर्ष 2021-22 से क्रियान्वित की जाएगी। इस योजना के अंतर्गत ड्राई राशन के साथ साथ आंगनबाड़ी केंद्रों पर पंजीकृत 6 माह से 5 वर्ष तक के चिन्हित कुपोषित बच्चों कुपोषित बच्चों तथा एनीमियाग्रस्त 11 से 14 वर्ष की स्कूल न जाने वाली किशोरी बालिकाओं को अतिरिक्त पोषण प्रदान किया जाएगा। इंपॉर्टेंट योजना है, याद जरूर रखना है। और इस योजना के लिए 100 करोड़ रुपए की आप व्यवस्था भी बजट में प्रस्तावित है। अगली योजना है मुख्यमंत्री शिक्षुता प्रोत्साहन योजना। तो 18 फरवरी 2020 ईस्वी को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रस्तुत बजट 2020-21 में युवाओं को स्वरोजगार व रोजगार से जोड़ने के लिए इस योजना की घोषणा की गई है। इस योजना का उद्देश्य प्रदेश के युवाओं को उद्योगों तथा एमएसएमई इकाइयों में ऑन जॉब प्रशिक्षण प्रदान कराते हुए उन्हें निश्चित अवधि के लिए रोजगार से जोड़ना है। इस योजना के अंतर्गत युवाओं को उद्योगों में प्रशिक्षण के साथ साथ प्रतिमाह पच्चीस सौ रुपये की धनराशि प्रशिक्षण भत्ते के रूप में प्रदान की जाती है।
इस पच्चीस सौ रुपये की राशि में केंद्र का जो अंश और राज्य का अंश, यानी पच्चीस सौ रुपये में पंद्रह सौ रुपया जो है वो खर्च करती है केंद्र सरकार, जबकि एक हज़ार रुपये जो राज्य सरकार पेमेंट करती है। तो टोटल देखेंगे पच्चीस सौ रुपये है। अगली जो योजना है वो मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना है। तो 21 जनवरी 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य के कृषकों की दुर्घटना वश मृत्यु दिव्यांगता की स्थिति में इस योजना को क्रियान्वित किए जाने से संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है। पूर्व में इस योजना को जो नाम रहा वह मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना बीमा योजना था और बाद में इसका नाम जो है परिवर्तित कर दिया गया इक्कीस जनवरी 2020 को मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना, है ना। यहाँ दुर्घटना बीमा है तो बीमा की जगह क्या है, कल्याण योजना ऐड कर दिया गया। बीमा की जगह क्या, कल्याण। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना बीमा योजना का लाभ सिर्फ खातेदार किसान और सहखातेदार को ही प्राप्त होता था। नई योजना के अंतर्गत किसान और उसकी पत्नी, पुत्र, पुत्री, पौत्र और पौत्री के साथ ही बटाईदार भी पात्र होगा। इस योजना के अंतर्गत 18 से 70 वर्ष तक की आयु के किसान पात्र होंगे। यह योजना 14 सितंबर 2019 से प्रभावी है। यह योजना शत प्रतिशत राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित है, जो कि जिला अधिकारियों के माध्यम से संचालित की जाती है। योजना के अंतर्गत कृषक की दुर्घटनावश अथवा मृत्यु दिव्यांग होने की दशा में उसके विधिक वारिस, वारिसों अथवा स्वयं कृषक को सामाजिक सुरक्षा के लिए अधिकतम पाँच लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है। तो मुख्यमंत्री दुर्घटना, मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के तहत अमाउंट की जो राशि है कितनी है, पाँच लाख रुपए है। याद रखना, यही सब एग्जाम में पूछे जाने वाले पॉइंट होते हैं। साथ ही साथ इस योजना की शुरुआती प्रभावी जो है वह चौदह सितंबर 2019 से है और इसमें जो किसान की आयु है वह अट्ठारह से सत्तर वर्ष की आयु के किसान जो है इस योजना के अंतर्गत पात्र होंगे। इसके अलावा किसान अथवा उसके परिजन की साठ प्रतिशत से अधिक दिव्यांगता की स्थिति में दो लाख रुपए की धनराशि जो है वो प्रदान की जाएगी। यानी दुर्घटनावश अगर मृत्यु हो जाती है तो पाँच लाख रुपए है। वहीं पे अगर वो दिव्यांगता की स्थिति में आ जाते हैं किसी कारणवश तो उनको दो लाख रुपए की धनराशि जो है प्रदान की जाती है। सीवियर डिसेबिलिटी ने डिसेबिलिटी के वो सिक्सटी परसेंट की बात की जा रही है। इस योजना का आच्छादन बढ़ाते हुए उन व्यक्तियों को भी पात्रता की श्रेणी में रखा गया है जो खातेदार एवं सह खातेदार किसानों के परिवारों के कमाऊ सदस्य हों। साथ ही ऐसे भूमिहीन व्यक्ति भी जो पट्टे से प्राप्त भूमि पर अथवा बटाई पर खेती करते हों, इस योजना के अंतर्गत वो आ जाएंगे।
राज्य बजट 2020-21 एवं 2021-22 में इस योजना हेतु क्रमशः यानी 2021-22 में 600 करोड़ रुपए का जो है आवंटन किया गया है, जबकि पिछले बजट में 500 करोड़ का रहा है। आने वाले बजट में आप देखेंगे जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वही इंपॉर्टेंट होगा। अगला है आपका मुख्यमंत्री पर्यटन संवर्धन योजना। तो 21 जनवरी 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस योजना के क्रियान्वयन हेतु प्रक्रिया निर्धारित करने से संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है। इस योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश में स्थित महत्वपूर्ण धार्मिक, आध्यात्मिक, प्राचीन, सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक स्थलों के सतत विकास एवं संवर्धन हेतु प्रत्येक विधानसभा के क्षेत्र में स्थित एक पर्यटन स्थल को विकसित किया जाएगा। पर्यटन केंद्र का चयन संबंधित विधायक एवं जिलाधिकारी की संस्तुति के अनुसार किया जाएगा। पर्यटन विभाग विधायक निधि एवं सी एस आर निधि से प्राप्त धनराशि से चयनित स्थल का विकास होगा। साथ ही साथ योजना की देखभाल स्थानीय निकाय, ग्राम पंचायतों अथवा प्रबंध समिति का गठन कर की जाएगी। इस योजना के अंतर्गत कार्य संबंधी विवादों के सहयोग से आवश्यकता अनुसार किए जाएंगे। राज्य बजट 2021-22 में इस योजना हेतु 200 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। अगला प्रश्न है पावर लूम बुनकरों की सब्सिडी योजना। 3 दिसंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार ने मंजूरी प्रदान की है पावर लूम बुनकरों को सब्सिडी योजना। इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक छोटे पावर लूम, छोटे power loom that is point five अश्वशक्ति तक इनको जो है प्रतिमाह 120 यूनिट, जबकि बड़े पावर लूम that is एक अश्वशक्ति तक उनको जो है वो 240 जो है यूनिट प्रतिमाह है, जबकि जो साढ़े तीन रुपये प्रति यूनिट की दर से सब्सिडी प्रदान की जाएगी। तो याद रखना है प्रत्येक जो छोटे पावर लूम है, छोटे यानी पॉइंट फाइव अश्व शक्ति वाले हैं, हार्स पावर वाले जो हैं 120 यूनिट देखेंगे तो साढ़े तीन रुपये प्रति, वहीं पर बड़े जो हो जाएंगे पावर लूम उनको भी 240 यूनिट तक जो है साढ़े तीन रुपये प्रति यूनिट की दर से सब्सिडी प्रदान की जाएगी। जून 2006 ईस्वी में बुनकरों को फ्लैट रेट पर विद्युत आपूर्ति कराए जाने की योजना शुरू की गई थी। नेक्स्ट योजना है बाबा साहेब अंबेडकर रोजगार प्रोत्साहन योजना। इस योजना से संबंधित आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है जो अभी आप करके आ रहे हो। 11 नवंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ग्राम विकास विभाग द्वारा संचालित अंबेडकर विशेष रोजगार योजना का नाम परिवर्तित कर बाबा साहब अंबेडकर रोजगार प्रोत्साहन योजना रखे जाने की मंजूरी प्रदान की गई है। इस योजना का उद्देश्य है ग्रामीण क्षेत्रों में नव युवकों को उद्यमिता की ओर उन्मुख करना तथा स्थानीय संसाधनों को विकसित कर सतत रोजगार उपलब्ध कराना, ग्रामीण आबादी का शहरी क्षेत्रों की ओर पलायन रोकना है।
यह योजना सभी जाति, वर्ग एवं धर्म के लोगों के लिए है। इस योजना के अंतर्गत संशोधित व्यवस्था के तहत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अथवा दिव्यांग को प्रति इकाई लागत पैंतीस प्रतिशत अनुदान अथवा अधिकतम सत्तर हजार रुपये जो भी कम हो वह प्रदान किया जाएगा। तथा वहीं पर सामान्य जाति की अगर बात करेंगे तो पच्चीस प्रतिशत अथवा अधिकतम पचास हजार रुपये जो भी कम हो ऋण अनुदान जो है वो प्रदान किया जाता है। साथ ही साथ व्यवस्था में संशोधित किया गया है। तो संशोधित व्यवस्था के अनुसार उन्हीं लाभार्थियों को ऋण प्राप्त हो सकेगा जिनके परिवार की समस्त स्रोतों से जो वार्षिक आय है वह दो लाख रुपए से अधिक न हो। यानी इस योजना के तहत वही पात्र होंगे जिनकी जो वार्षिक आय है वह दो लाख रुपए तक ही है। लाभार्थी के चयन की न्यूनतम जो आयु सीमा है वो 18 वर्ष से लेकर के अधिकतम पैंसठ वर्ष तक निर्धारित की गई है। अन्य किसी योजना यथा जैसे कि मुद्रा योजना है, प्रधानमंत्री रोजगार योजना इत्यादि के अंतर्गत ऋण प्राप्त लाभार्थी इस योजना के पात्र नहीं होंगे। यानी अंबेडकर के तहत वो अगर मुद्रा योजना के पात्र हैं तो इस योजना के पात्र नहीं होंगे, प्रधानमंत्री रोजगार योजना के पात्र हैं तो इस योजना के पात्र नहीं होंगे। अगली जो योजना है वो मदरसा आधुनिकीकरण योजना है। 11 नवंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस योजना को भारत सरकार द्वारा निर्गत दिशा निर्देशों के अनुसार नवीनतम नाम that is scheme for providing education in madrasa के अंतर्गत प्रदेश में आच्छादित मदरसों को केंद्रांश 60% तथा राज्य जो है वो 40% व्यय भार निर्धारित करने का निर्णय लिया है। यानी मदरसा आधुनिकीकरण योजना के तहत जो खर्चा होगा वो 60% केंद्र सरकार अदा करेगी और 40% राज्य सरकार। पूर्व में यह योजना शत प्रतिशत जो है वो केंद्र पर आधारित योजना रही, यानी 100% केंद्र खर्च करता था। लेकिन जो है इस योजना को जो है 11 नवंबर 2019 से क्या है इसमें थोड़ा चेंज किया गया और इस योजना के अंतर्गत राज्य सरकार भी 40% जो है वो खर्च करेगी। Scheme for providing education in madrasa के अंतर्गत आच्छादित मदरसों के शिक्षकों को राज्य सरकार द्वारा पहले से प्रदत्त वित्तीय सहयोग यथावत जारी रहेगा। वर्तमान में प्रदेश में मदरसा आधुनिकीकरण योजना के अंतर्गत पचहत्तर अठहत्तर यानी सात हजार पाँच सौ अठहत्तर मदरसे आच्छादित हैं। अगली जो योजना है वो Uttar Pradesh core network development परियोजना है। तो 20 अगस्त 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा विश्व बैंक के ऋण से प्रस्तावित इस योजना की रोड सेफ्टी घटक के अंतर्गत परिवहन विभाग, गृह that is police विभाग तथा लोक निर्माण विभाग द्वारा कराए जाने वाले कार्यों को मंजूरी प्रदान की गई है। इस परियोजना के रोड सेफ्टी घटक के अंतर्गत लोक निर्माण विभाग, गृह विभाग एवं परिवहन विभाग द्वारा विश्व बैंक से प्राप्त ऋण से कराए जाने वाले प्रस्तावित कार्यों की कुल लागत राशि छियालीस दशमलव बहत्तर मिलियन अमेरिकी डॉलर है। विश्व बैंक के ऋण से प्रस्तावित इस योजना की कुल लागत राशि 570 मिलियन अमेरिकी डॉलर है, जिसमें से 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि विश्व बैंक से ऋण के रूप में प्राप्त होगी और शेष जो व्यय होगा वह राज्य सरकार वहन करेगी। अगली जो योजना है वह मुख्यमंत्री निराश्रित अथवा बेसहारा गोवंश सहभागिता योजना है। 6 अगस्त 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस योजना को मंजूरी प्रदान की गई है। इस योजना के अंतर्गत निराश्रित बेसहारा गोवंश इच्छुक कृषकों, पशुपालकों एवं अन्य व्यक्तियों को सुपुर्द किए जाएंगे। इस योजना के क्रियान्वयन हेतु पहले चरण में एक लाख गोवंश को सुपुर्द किए जाने का प्रस्ताव है, जिस पर अनुमानित व्यय जो है वह एक अरब नौ करोड़ पचास लाख रुपए होगा। जिला अधिकारी द्वारा चिन्हित ऐसे इच्छुक कृषकों, पशुपालकों अथवा अन्य व्यक्तियों को तीस रुपये प्रति गोवंश प्रतिदिन की दर से भरण पोषण हेतु धनराशि बैंक खाते में प्रतिमाह डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर प्रक्रिया के माध्यम से हस्तांतरित किया जाएगी। अगला प्रश्न, अगला जो योजना है दोस्तों वह है वृद्धावस्था पेंशन योजना। तो 11 जून 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत 60 से उन्यासी वर्ष की आयु के लाभार्थियों को प्रदत्त पेंशन राशि को प्रति लाभार्थी चार सौ रुपये प्रति माह से बढ़ाकर पाँच सौ रुपये करने का निर्णय लिया गया है। आपके एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत लाभार्थी को कितने रुपए प्रति माह जो है अमाउंट प्रदान किया जाता है, तो पाँच सौ रुपये है। वहीं पर यदि पूछा जाता है वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत किस वर्ष की आयु के नागरिक इसमें जो है वो शामिल होंगे, तो साठ से लेकर के उन्यासी वर्ष तक हैं। यह योजना राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम के अंतर्गत संचालित है। इस पाँच सौ रुपये की राशि में तीन सौ रुपये जो है वो राज्य सरकार देती है, जबकि दो सौ रुपये जो है वो केंद्र का अंश शामिल होता है। अस्सी वर्ष एवं इससे अधिक आयु वर्ग के वृद्धजनों को पाँच सौ रुपये की धनराशि प्रतिमाह शत प्रतिशत केंद्रांश से पेंशन के रूप में प्रदान की जा रही है। और जबकि वहीं पर यानी साठ से लेकर के सेवेंटी नाइन तक देखेंगे तो बंधन वृद्धावस्था पेंशन के तहत है, है ना। और जो अस्सी वर्ष से हैं उनको जो है ऑलरेडी वृद्धजनों को पाँच सौ रुपये धनराशि प्रति माह जो है शत प्रतिशत जो है केंद्र सरकार अदा कर रही है। जबकि जो वृद्धा पेंशन है इसमें आपने देखा कितना कि तीन सौ रुपये तो राज्य सरकार अदा करती है, जबकि दो सौ रुपये केंद्र सरकार।
अगली जो योजना है वो कन्या सुमंगला योजना है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कन्या सुमंगला योजना की शुरुआत कब की गई है दोस्तों? 25 अक्टूबर 2019 को। 25 अक्टूबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना का शुभारंभ किया गया है। इस योजना का संचालन महिला कल्याण विभाग द्वारा किया जा रहा है और यह योजना 1 अप्रैल 2019 से लागू है। तो इसकी शुरुआत जो है वो 25 अक्टूबर 2019 को की गई है, लेकिन जो है इसकी जो लागू की जाएगी यानी इसके जो लाभार्थी होंगे वह 1 अप्रैल 2019 से यह जो है इफेक्टिव है। ठीक है, तो ध्यान देना है, शुरुआत तो जो है रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट यानी 1 अप्रैल से इन्होंने डाल दिया है। यह योजना छह श्रेणियों में लागू की जाएगी। इस योजना के अंतर्गत बेटी के पैदा होने से लेकर उसकी स्नातक की शिक्षा पूरी करने तक चरणबद्ध ढंग से वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। जन्म से लेकर बेटी के स्नातक तक छह चरणों में पंद्रह हजार रुपये। तो याद रखना है, कन्या सुमंगला योजना की शुरुआत 25 अक्टूबर 2019 को की गई है। इस योजना के तहत पंद्रह हजार रुपये जो है वो प्रदेश सरकार प्रदान करती है, साथ ही साथ छह चरणों में ये पंद्रह हजार अमाउंट दिया जाता है। इस योजना का लाभ किसी परिवार की अधिकतम दो बच्चियों को ही दिए जाने का प्रावधान है। याद रखना, अधिकतम दो बच्चियों को। मान लीजिए पहली बार में एक लड़की हुई, दोबारा में जो है आप देखेंगे तो जुड़वा हो गई दो बच्चियां, तो इन तीनों को जो है लाभ मिलेगा इसका। अगला पॉइंट है, यदि किसी महिला को पहले प्रसव से बालिका है वह दूसरे प्रसव से दो जुड़वा बालिकाएं होती हैं तो ऐसी अवस्था में तीनों बालिकाओं को लाभ प्राप्त होगा। यदि किसी परिवार द्वारा अनाथ बालिका के बालिका गोद ली गई है तो परिवार की जैविक संतानों तथा विधिक रूप से गोद ली गई संतानों को शामिल करते हुए अधिकतम दो बालिकाएं ही इस योजना के लाभ के पात्र होंगी। योजना के अंतर्गत लाभार्थी की जो वार्षिक अधिकतम आयु है वह सीमा तीन लाख रुपए से निर्धारित की गई है, यानी मैक्सिमम जो अधिकतम आयु आय है, इनकम है, वो वार्षिक इनकम वह तीन लाख रुपए हो। वित्तीय वर्ष 2021-22 में इस योजना के संचालन हेतु बजट में जो आवंटित राशि है बारह सौ करोड़ रुपए है। तो इम्पोर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, याद रखना है कि 25 अक्टूबर 2019 को कन्या सुमंगला योजना की शुरुआत की गई है। साथ ही साथ इस योजना के तहत पंद्रह हजार रुपये जो है वो दिए जाते हैं कुल छः चरणों में। साथ ही साथ जानते हैं कन्या सुमंगला की बात की जा रही है, नहीं बच्चियों की बात की जा रही है, तो इसमें दो बच्चियों को शामिल किया गया है, दो बच्चियों को, ठीक है, यानी मैक्सिमम दो बच्चे शामिल होंगे इसमें।
पहले मान लो एक लड़की होती है, दूसरी जुड़वा हो जाती है, या मान लीजिए एक लड़का एक लड़की हो गया, तो वहाँ पर भी क्या है, अपना जो है दो बच्चों को लाभ मिलेगा। और ये भी लड़की हो गई, दोनों जुड़वा दूसरी टाइम में भी, तो तीनों को मिल जाएगा। यही आपको ध्यान देना है। साथ ही साथ बजट में जो आवंटन किया गया है बारह सौ करोड़ रुपए, यदि ध्यान यदि वित्त वर्ष आपका इक्कीस बाईस पूछा जाता है बजट, तब वह अमाउंट जरूर याद रखना है। साथ ही शुरुआत मुख्यमंत्री सुपोषण घर योजना, तो 20 नवंबर 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश के 10 जिलों में ब्लॉक व स्तर पर 28 मुख्यमंत्री सुपोषण घर स्थापित करने हेतु मंजूरी प्रदान की गई है। इस योजना के अंतर्गत स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से अति कुपोषित बच्चों हेतु प्रत्येक ब्लॉक सीएचसी पीएचसी में मुख्यमंत्री सुपोषण घर स्थापित किया गया है। 28 मुख्यमंत्री सुपोषण घर प्रतिमाह सोलह हजार आठ सौ रुपये का व्यय अनुमानित है। यह योजना पायलट प्रोजेक्ट के रूप में चयनित आठ आकांक्षात्मक जिलों दड़ चित्रकूट, चंदौली, फतेहपुर, सिद्धार्थ नगर, सोनभद्र, बहराइच, श्रावस्ती और बौनेपन की दृष्टि से हाई बर्डन जिले दड़ सीतापुर एवं गोंडा में संचालित की गई है। अगली जो योजना है दोस्त वो है सामान्य सुविधा केंद्र प्रोत्साहन योजना। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक जनपद एक उत्पाद योजना के प्रभावी क्रियान्वयन हेतु सामान्य सुविधा केंद्र प्रोत्साहन योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत ओडीओपी में यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट यानी एक जनपद एक उत्पाद में चिन्हित उत्पादों के उत्पादन से लेकर विपणन तक के समस्त अवयवों जैसे कि कच्चा माल, डिजाइन, उत्पादन प्रक्रिया, गुणवत्ता सुधार, अनुसंधान एवं विकास, पर्यावरण, ऊर्जा संरक्षण तथा पैकेजिंग आदि से संबंधित योजनाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। सामान्य सुविधा केंद्रों की स्थापना, संचालन एवं देखभाल का कार्य एसपीवी यानी स्पेशल पर्पज व्हीकल द्वारा किया जा रहा है। सामान्य सुविधा केंद्रों की स्थापना हेतु पंद्रह हजार करोड़, माफ कीजिएगा, पंद्रह करोड़ रुपए की परियोजनाएं ली जा सकती हैं, जिसकी लागत दस प्रतिशत एसपीवी तथा शेष राशि राज्य सरकार वहन करती है। अगली जो योजना है वो मुख्यमंत्री किसान एवं सर्वहित बीमा योजना है, जिसका उद्देश्य है राज्य के किसानों और कमजोर वर्ग के लोगों को राज्य सरकार द्वारा वित्तीय और सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराना है। बीमित व्यक्ति की रेल, रोड, वायुयान से दुर्घटना, किसी भी टकराव गिरने के कारण चोट, गैस रिसाव, बिच्छू, नेवला, छिपकली काटने से मरना, सिलेंडर फटने के कारण विस्फोट है, कुत्ता काटने, किसी भी जंगली जानवरों के काटने तथा आक्रमण से जलना, डूबना, बाढ़ में बह जाना, किसी भी प्रकार से हाथ पैर कट जाना, विषाक्तता, भूकंप और आकाशीय बिजली से दुर्घटना आदि इसके तहत शामिल हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है कि ऐसे मुखिया रोटी अर्जक जिनकी आयु 18 वर्ष से 70 वर्ष की मध्य है एवं जो खातेदार सहखातेदार के रूप में खतौनी में दर्ज हैं या जिनकी पारिवारिक जो वार्षिक आय है वह पचहत्तर हजार रुपये से कम है, वह भी क्या है, योजना के पात्र हैं। अगला पॉइंट है कि पात्र मुखिया रोटी अर्जक की दुर्घटना वश या मृत्यु दिव्यांगता की दशा में अधिकतम जो है पाँच लाख रुपए का मुआवजा। पात्र मुखिया रोटी अर्जन के स्वयं तथा परिवार की समस्त सदस्यों को दुर्घटना होने पर ढाई लाख रुपए तक का इलाज मुफ्त तथा जरूरत पड़ने पर एक लाख रुपए तक के कृत्रिम अंग भी लगाए जाने की व्यवस्था है। अगला पॉइंट है कि पात्र परिवार के सदस्यों की दुर्घटना पर फौरी तौर पर नज़दीक के किसी भी चिकित्सालय यानी कम से कम दस बेड वाले में ढाई यानी पच्चीस हजार तक का प्राथमिक इलाज कराने की सुविधा भी है, जिसकी प्रतिपूर्ति बीमा कंपनी द्वारा की जाएगी। कितना अमाउंट? पच्चीस हजार। बीपीएल that is गरीबी रेखा से नीचे, बिलो पावर्टी लाइन, गरीबी रेखा से नीचे परिवार को आय प्रमाण पत्र देने की आवश्यकता नहीं होगी। ये भी योजना की क्या है, पात्र होंगी। इनसे संबंधित जो बीमा कंपनियां हैं वो हैं the New India Assurance Company Limited, National Insurance Company Limited, the Oriental Insurance Company Limited और United India Insurance Company Limited. ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, साथ ही साथ यहाँ पर अमाउंट को आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। अगली जो योजना है वो मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शिक्षित युवा बेरोजगारों को स्वरोजगार स्थापित करने हेतु मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना प्रारंभ की गई है। योजना के अंतर्गत बेरोजगार युवक युवतियां उद्योग क्षेत्र की इकाई स्थापित करने हेतु 25 लाख रुपए तथा सेवा क्षेत्र की इकाइयां जैसे कि कंप्यूटर केंद्र, टेंट हाउस इत्यादि खोलने हेतु 10 लाख रुपए तक का ऋण प्राप्त कर सकते हैं। योजना के लाभ हेतु आवेदक की पात्रता आयु 18 से 40 वर्ष के मध्य होनी चाहिए तथा न्यूनतम शैक्षिक योग्यता हाई स्कूल उत्तीर्ण तथा किसी भी राष्ट्रीय बैंक अथवा वित्तीय संस्था अथवा सरकारी संस्था आदि का डिफाल्टर नहीं होना चाहिए। ऋण प्राप्त करने में कम परियोजना लागत की इकाइयों को प्राथमिकता दी जाएगी। अगली जो योजना है वो मुख्यमंत्री व्यापारी दुर्घटना बीमा योजना है। उनतीस मई 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वाणिज्य कर विभाग में पंजीकृत व्यापारियों के लिए लागू मुख्यमंत्री व्यापारी दुर्घटना बीमा योजना के तहत प्रदत्त राशि को पाँच लाख रुपए से बढ़ाकर दस लाख रुपए किए जाने को स्वीकृति प्रदान की गई है। तो मुख्यमंत्री व्यापारी दुर्घटना बीमा योजना के तहत राशि कितनी है दोस्तों? तो दस लाख रुपए है, याद रखना। बढ़ी हुई बीमा की राशि 27 अक्टूबर 2017 से प्रभावी है।
ज्ञातव्य है कि एक सितंबर 2000 से प्रदेश में प्रारंभ जोखिम जीवन व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना का नाम 30 जून 2016 से परिवर्तित कर मुख्यमंत्री व्यापारी दुर्घटना बीमा योजना कर दिया गया है। इस योजना के अंतर्गत दुर्घटना में मृत्यु होने की स्थिति में व्यापारियों द्वारा नामित व्यक्ति अथवा उनके परिवार को बीमा राशि प्रदान की जाती है। अगली जो योजना है वो पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामोद्योग रोजगार योजना है। इसका उद्देश्य है ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ती बेरोजगारी का समाधान करना, ग्रामीण शिक्षित बेरोजगार युवकों के शहरों की ओर पलायन को हतोत्साहित करना तथा अधिक से अधिक रोजगार के अवसरों गांव में ही उपलब्ध कराना है। इस योजना के तहत उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों के ग्रामीण क्षेत्रों में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत चिन्हित उद्योगों को वरीयता प्रदान की जाती है। योजना के तहत स्थापित इकाइयों को अधिकतम तेरह प्रतिशत ब्याज उपादान का लाभ एवं तीन वर्षों तक अन्य सुविधाएं अनुमन्य की गई है। इसके अंतर्गत खनिज, वन, कृषि, खाद्य बहुलक, रसायन, इंजीनियरिंग तथा गैर परंपरागत ऊर्जा और वस्त्र एवं सेवा आधारित उद्योग पात्र संभावित समूह के रूप में निर्धारित हैं। राज्य सरकार ने इस योजना के अंतर्गत युवाओं के लिए 25 लाख रुपए तक के ऋण का प्रावधान किया है। आरक्षित वर्ग के लाभार्थियों दलित, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, दिव्यांग महिलाएं एवं भूतपूर्व सैनिक को जिला योजना के अंतर्गत ब्याज की जो पूर्ण धनराशि है ब्याज उपादान के रूप में उपलब्ध कराई जाती है। अगली जो योजना है वो मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना है। तो 24 जनवरी 2018 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर अवध शिल्प ग्राम लखनऊ में मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना का शुभारंभ किया है। तो याद रखना है कि मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना की शुरुआत कब की गई है? 24 जनवरी 2018 को। इस योजना के अंतर्गत प्रदेश के सीमावर्ती क्षेत्र, दर्ज अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय पर स्थित उपेक्षित ग्रामों को सर्वांगीण जो है वो विकास किया जाएगा। इस योजना के तहत वनटांगिया, मुसहर एवं थारू आदि वर्ग के बाहुल्य वाले ग्रामों का स्थायी और समेकित विकास किया जाएगा। इस योजना का क्रियान्वयन ग्राम विकास विभाग द्वारा किया जा रहा है। इस योजना के तहत देश की रक्षा में शहीद हुए सेना एवं अर्धसैनिक बलों के सैनिकों के ग्रामों को शहीद ग्राम घोषित किया जाता है। यदि इनके ग्राम संपर्क मार्ग से नहीं जुड़े हैं तो उसे पक्के सड़क मार्ग से जोड़ने का प्रावधान है। इन मार्गों का जो नाम होता है वह गौरव पथ होता है। इन ग्रामों में तोरण द्वारा शहीद इन ग्रामों में तोरण द्वार शहीद हुए सैनिक की मूर्ति स्थापित की जाती है।
अगली जो योजना है वो मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना शुरू की गई है। यह योजना प्रदेश में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले सभी वर्ग के व्यक्तियों की पुत्रियों की शादी हेतु समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत संचालित है। पात्र कन्या के अभिभावक उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हो और उनकी जो पारिवारिक आय है वह गरीबी रेखा के नीचे हो, यानी बीपीएल श्रेणी में आते हों। इस योजना के अंतर्गत कार्यक्रम की आयोजन हेतु नगरीय निकाय that is नगर पंचायत, नगर पालिका और नगर निगम, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत और ऐसी शासकीय, अर्धशासकीय एवं स्वैच्छिक संस्थाएं that is NGO अधिकृत होंगी जिन्हें जिला अधिकारी द्वारा सामूहिक विवाह कार्यक्रम हेतु अधिकृत किया जाएगा। इस योजना में विधवा और तलाकशुदा महिलाएं भी शामिल हैं। इस योजना में सरकार प्रति जोड़े पर मौजूदा समय में इक्यावन हजार रुपये की धनराशि व्यय कर रही है। तो यही अमाउंट आपके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं, याद रखने हैं। विवाह के लिए महिला की उम्र जो है वो 18 वर्ष व पुरुष की उम्र जो है वो 21 वर्ष निर्धारित है। सामूहिक विवाह कार्यक्रम में न्यूनतम 10 जोड़ों का होना क्या है, अनिवार्य है। चलिए अगली जो योजना है वो उत्तर प्रदेश चावल निर्यात प्रोत्साहन योजना है और इसका जो टाइम पीरियड है वो 5 साल का है, 2017 से 22 है। 13 दिसंबर 2017 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश चावल निर्यात प्रोत्साहन योजना को आगामी 5 वर्षों that is 2017 से 22 के लिए लागू करने का निर्णय किया गया है। तो याद रखना है, अगर पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश चावल निर्यात प्रोत्साहन योजना का समय कार्यकाल क्या है तो 2017 से 22 है, 5 वर्षों का है। यह योजना 7 नवंबर 2017 से लेकर के 6 नवंबर 2022 तक लागू रहेगी। योजना के अंतर्गत प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष निर्यातकों को मंडी शुल्क व विकास सेस पर छूट प्रदत्त होगी। बासमती चावल का निर्यात दायित्व सिद्ध करने हेतु धान से चावल की रिकवरी का न्यूनतम मानक 45% रखा गया है। नान बसी नान जो बासमती चावल है निर्यात के संदर्भ में निर्यात दायित्व सिद्ध करने हेतु धान से चावल की जो रिकवरी का न्यूनतम मानक है वह 50% निर्धारित किया गया है। यानी धान लोग डालते मशीन में डलवाते तो उसमें जो चावल चावल निकलेगा धान से सब भूसी सब कना कना जो भी निकलते हैं उसमें उसमें से देखेंगे तो बासमती चावल की बात की जा रही तो 45 किलो सौ में, और जबकि नॉन बासमती चावल निकालने की जो बात की जा रही तो 100 किलो अगर धान है तो वहाँ पर 50 किलो जो है वो न्यूनतम निर्धारित है। अगला है प्रत्यक्ष निर्यातकों को एपीडा that is Bharat सरकार की संस्था है, तो निर्यातकों को एपीडी का एपीडा में कराए गए पंजीकरण को मान्यता प्रदान की जाएगी। उन्हें प्रदेश में पृथक रूप से कोई पंजीकरण नहीं कराना होगा। अप्रत्यक्ष निर्यातकों को शासन द्वारा निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार पंजीकरण कराना होगा। प्रत्यक्ष निर्यातक यदि किसान या किसान उत्पादक संघ से क्रय करता है तो उसे दो दशमलव पाँच प्रतिशत की छूट एवं अड़हतियों के माध्यम से क्रय करता है तो दो प्रतिशत की छूट प्रदत्त होगी। चावल निर्माता निर्यातकों को निर्यात में आने वाली व्यवहारिक कृषि विदेश व्यापार की अध्यक्षता में एक आठ सदस्यीय समिति का गठन भी किया गया है, जो समय समय पर बैठक कर कठिनाइयों का निवारण भी करेगी। अगली जो योजना है वो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है। 9 मार्च 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना तथा पुनर्गठित मौसम आधारित फसल बीमा योजना को वर्ष 2009 यानी 2019-20 में एवं आगामी वर्षों के लिए खरीफ एवं रबी के मौसम में लागू करने का निर्णय किया गया है। यह योजना इस अवधि में खरीफ फसलों एवं रबी फसलों तो खरीफ फसलों एवं रबी फसलों के लिए ग्राम पंचायत स्तर पर प्रदेश के सभी जनपदों में लागू की गई है। योजना के अंतर्गत प्रतिकूल मौसम की स्थितियों के कारण अधिसूचित क्षेत्र में अधिसूचित फसल की बुआई न कर पाने, असफल बुआई की स्थिति, फसल से कटाई की अवधि में प्राकृतिक आपदाओं, रोगों, कृमियों से फसल नष्ट होने की स्थिति तथा फसल कटाई के बाद आगामी चौदह दिनों में खेत में कटी हुई फसल की क्षति की स्थिति में कृषकों को बीमा कवर के रूप में वित्तीय सहायता प्रदत्त की जाती है। इस योजना में अधिसूचित फसल के उत्पादक फसली ऋण वाले सभी ऋणी कृषकों को अनिवार्य आधार पर तथा गैर कृषि गैर ऋणी कृषकों को स्वैच्छिक आधार पर शामिल किया जाता है। फसल की प्रति हेक्टेयर उत्पादन लागत बीमित राशि के रूप में निर्धारित होती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि खाद्य फसलों, अनाज व दलहन तिलहन हेतु कृषक द्वारा वाहित प्रीमियम अंश को खरीफ फसलों हेतु बीमित राशि की दो प्रतिशत तथा गरीबी फसलों रबी फसलों हेतु डेढ़ प्रतिशत अथवा वास्तविक प्रीमियम दर जो कम हो तक सीमित रखा गया है। खरीफ एवं रबी की वार्षिक नकदी फसलों, औद्योगिक फसलों के लिए कृषक द्वारा प्रीमियम पाँच प्रीमियम अंश को बीमित राशि के पाँच प्रतिशत अथवा वास्तविक प्रीमियम दर से जो कम हो सीमित रखा गया है। ठीक है, तो यही सब आपके फैक्ट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं। अगला है आपका कृषकों द्वारा वाहित प्रीमियम अंश से अधिक एवं फसल के वास्तविक प्रीमियम दर के अंतर्गत धनराशि को प्रीमियम पर अनुदान के रूप में केंद्र व राज्य सरकार बराबर बराबर वहन करती है। फसल की बुआई की कटाई फसल की बुआई से कटाई की जो समय अवधि में प्राकृतिक आपदाओं, रोगों, कृमियों से फसल की क्षति का आकलन बीमा इकाई स्तर पर निर्धारित संख्या में फसल कटाई प्रयोगों से प्राप्त उपज के आधार पर आकलित किया जाता है।
बीमा कंपनी द्वारा कृषकों को देय क्षतिपूर्ति की राशि बैंक खाते में जमा कराई जाती है। भारतीय कृषि बीमा कंपनी इस योजना का क्रियान्वयन कर रही है। अगला आपका पॉइंट है एडवांस लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस सेवा। तो 13 अप्रैल 2017 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एडवांस लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस सेवा का शुभारंभ किया है। यह सभी एम्बुलेंस जीवन रक्षक प्रणालियों से सुसज्जित है। इन एम्बुलेंसों में transport ventilator, multipara monitor, defibrillator, fetal Doppler जैसे विशिष्ट उपकरण लगे हैं। ये सभी एम्बुलेंस केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत उपलब्ध कराई हैं। इन एम्बुलेंसों को जीपीएस सिस्टम से मॉनिटर किया जाता है। जीबीकेई एमआरआई के माध्यम से यह सेवा संचालित की जा रही थी, जिसे मई 2021 में चिकित्सा हेल्थ केयर लिमिटेड को हस्तांतरित किए जाने का निर्णय लिया गया है। इस सेवा का नंबर है 108 है। इस सेवा का इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर लखनऊ में स्थित है। अगली जो योजना है वो पंडित दीनदयाल उपाध्याय किसान समृद्धि योजना है। तो 8 अगस्त 2017 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल की हुई बैठक में राज्य में पंडित दीनदयाल उपाध्याय किसान समृद्धि योजना शुरू करने का निर्णय लिया गया है। यह योजना वर्ष 2017-18 से 2021-22 तक प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र के सात जनपदों को छोड़कर अड़सठ जनपदों में संचालित की जा रही है। इस योजना के तहत चयनित परियोजना क्षेत्र के सभी कृषक व कृषक मजदूर लाभार्थी होते हैं। परियोजना जल समेत क्षेत्र के परियोजना जल समेट क्षेत्र के आधार पर चयनित की जाती है। परियोजना क्षेत्र के चयन में उन क्षेत्रों को प्राथमिकता दी जाती है जहां लघु सीमांत कृषकों, अनुसूचित जाति एवं जनजातियों कृषकों भू आवंटी की अधिकता। इस परियोजना के अंतर्गत सामुदायिक प्रकृति से संबंधित कार्य जैसे कि बांध निर्माण, सुरक्षित जल निकासी हेतु नाले के निर्माण आदि में यदि सामान्य कृषकों की भूमि शामिल है तो लाभार्थी के रूप में उन्हें भी सम्मिलित किए जाने का प्रावधान है। चयनित परियोजना क्षेत्र के शत प्रतिशत अनुदान पर बीहड़, बंजर भूमि सुधार तथा जल भराव क्षेत्र का उपचार मनरेगा के तहत क्रियान्वित किया जाता है। परियोजना क्षेत्र में आवश्यकता अनुसार कृषि वानिकी उदारीकरण के साथ साथ उपचारित क्षेत्र में पचास प्रतिशत अनुदान पर फसल उत्पादन कार्य भी संपादित किए जाते हैं। योजना के अंतर्गत विभिन्न वर्षों that is सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस में कुल जो है चार सौ सतहत्तर दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए राज्य सेक्टर से नौ करोड़ रुपए, मनरेगा से पैंतीस दशमलव तेरह करोड़ रुपए, कैबे से एक लाख इकहत्तर हजार छियासी लाख हेक्टेयर समस्याग्रस्त भूमि का उपचार किया जाना लक्षित है। यह योजना संचालित होने से कृषि उत्पादन एवं उत्पादकता में वृद्धि होगी, जिसके फलस्वरूप कृषकों की आय में क्या है, वृद्धि होगी।
अगली जो योजना है वो बाण सागर नहर परियोजना है। तो 15 जुलाई 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनपद मिर्जापुर में 4008 करोड़ रुपए की विभिन्न विकास परियोजनाओं का लोकार्पण एवं शिलान्यास किया है। तो याद रखना है कि बाण सागर नहर परियोजना जो है इसकी शुरुआत 15 जुलाई 2018 को जो है इसका शिलान्यास किया गया है मिर्जापुर में। इन परियोजनाओं में बाण सागर नहर परियोजना एवं चुनार में गंगा नदी पर नवनिर्मित पुल का निर्माण तथा राजकीय मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास शामिल है। विकलांगों के लिए आरक्षण में वृद्धि है। उत्तर प्रदेश सरकार ने 17 जुलाई 2018 को लिए गए मंत्रिमंडल के निर्णय के अनुसार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग संशोधन अध्यादेश 2018 जारी करने का जो है वो निर्णय लिया गया। नए निर्णय में भारत सरकार के निःशक्त जन अधिकार अधिनियम 2016 के अनुरूप उत्तर प्रदेश में राज्याधीन सेवाओं में निःशक्तता से ग्रस्त व्यक्तियों के लिए चार प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है। एवं निःशक्तता को पांच श्रेणियों में विभक्त किया गया है। ज्ञातव्य है कि इसके पूर्व आरक्षण तीन प्रतिशत तथा निःशक्तता की तीन श्रेणियां थीं। अगला तथ्य है समन्वित कृषि प्रणाली है। तो तीन अप्रैल 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य के नौ कृषि जलवायु क्षेत्रों के एक एक जनपद में समन्वित कृषि प्रणाली विकसित करने का निर्णय लिया गया है। यानी प्रत्येक जनपद में जो है वो कृषि समन्वित जो है प्रणाली क्या है विकसित करने का निर्णय लिया गया है। ये जो प्रणाली है वो प्रदेश में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय अर्धशुष्क उष्णकटिबंधीय फसल अनुसंधान संस्थान द्वारा विकसित की जाएगी। इस प्रणाली के अंतर्गत मुख्य रूप से स्थानीय स्तर पर उपलब्ध प्राकृतिक संसाधनों एवं मौसम की जानकारी जैसे कि आधारभूत आंकड़ों पर ही कृषि प्रणाली का निर्धारण करते हुए कृषकों के खेत पर समन्वित कृषि प्रणाली का उपयोग किया जाएगा। अगला तथ्य है आपका उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र। तो 12 मार्च 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रों ने मिर्जापुर जिले में विजयपुर गांव में स्थापित सौर ऊर्जा संयंत्र का संयुक्त रूप से लोकार्पण किया। एग्जाम में यदि पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र का लोकार्पण कहाँ किया गया है तो मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट में है, विजयपुर गांव में। और यहाँ पर दो लोग रहे, एक तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और साथ ही साथ फ्रांस के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रों ने जो है इसका लोकार्पण किया है। और यह प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र होगा।
इस संयंत्र की उत्पादन तो क्षमता होगी वह 75 मेगावाट है। फ्रांसीसी firm E N G I I E द्वारा संयंत्र लगभग 500 करोड़ की लागत से जो है निर्मित किया गया है। अगला है आपका उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2017। जैसे कि आप पढ़े होंगे उत्तर प्रदेश कृषि नीति 2013 जो कि चल रही है, और यह है उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2017। 5 दिसंबर 2017 को उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2017 को स्वीकृति प्रदान की गई है। कब? 5 दिसंबर 2017 को। यह जारी होने की तिथि से 5 वर्ष की अवधि अथवा नई नीति अधिसूचित करने की अवधि जो भी पहले हो तक लागू रहेगी। उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति के क्या उद्देश्य हैं? उद्देश्य है कि निजी क्षेत्र की भागीदारी को प्रोत्साहित करना है, निवेश के अवसर प्रदान करना, पर्यावरण अनुकूल एवं सस्ती बिजली हेतु सहायता प्रदान करना, शोध एवं विकास नवोन्मेष तथा कौशल विकास को बढ़ावा देना तथा वर्ष 2022 तक 8% की सौर नवीकरणीय खरीद बाध्यता लक्ष्य को प्राप्त करना है। कुल विद्युत खपत का 8% सौर ऊर्जा से प्राप्त करने का लक्ष्य है। राज्य में बंजर भूमि का उपयोग कर एकीकृत सोलर पार्क की स्थापना को बढ़ावा दिया जाएगा। सोलर पार्क न्यूनतम 100 मेगावाट क्षमता के स्थापित किए जाएंगे। चिन्हित नहरों एवं सार्वजनिक प्रतिष्ठानों पर सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित की जाएगी। नेट मॉनिटरिंग नेट माफ कीजिएगा नेट मीटरिंग के तहत निजी आवासों पर परियोजना स्थापित की जाएगी, यानी जो निजी आवास होंगे उन पर भी जो है ये परियोजना यानी सौर ऊर्जा की बात की जा रही है यहाँ पर। भारत सरकार के अलावा राज्य सरकार पंद्रह हजार रुपये प्रति किलोवाट तथा अधिकतम तीस हजार रुपये प्रति उपभोक्ता अनुदान देगी। उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विकास अभिकरण नोडल एजेंसी है। किसकी? उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2017 की। नेक्स्ट जो योजना है वो पंडित दीनदयाल उपाध्याय रोजगार योजना है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ती बेरोजगारी का समाधान करना, ग्रामीण शिक्षकों शिक्षितों को शहरों की ओर पलायन रोकना है। इसके बाद ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक से अधिक रोजगार उपलब्ध कराना है पंडित दीनदयाल उपाध्याय रोजगार योजना का उद्देश्य। सभी वर्ग के लाभार्थियों को बैंक द्वारा प्रदत्त पूंजीगत जो पूंजीगत ऋण पर 50% यानी अधिकतम 5 लाख रुपए तक 50% का अनुदान जो है वो दिया जाएगा। यानी अगर आप वो कहने का मतलब सिंपल सा है कि 50% तक ही जो आपको ग्रांट दिया जाएगा इस योजना के तहत। यदि आप 10 लाख का लेते हैं तो 50% 5 लाख बनेगा, 5 लाख का ग्रांट की बात की जा रही है। लेकिन यदि वहीं पर ऋण आप 15 लाख रुपए लेते हैं क्योंकि 25 लाख रुपए तक ही जो है वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। यदि आप 25 लाख लेते हैं तो 25 लाख का कितना होगा, 50% तो साढ़े बारह लाख रुपए होगा, लेकिन अधिकतम कितना, 5 लाख रुपए तक ही ग्रांट दिया जाएगा। वहीं पर यदि आप लोन 5 लाख रुपए लेते हैं तो अधिकतम कितना, 50% यानी ढाई लाख रुपए या 5 लाख, जो दोनों में अधिक हो तो ढाई लाख की यहाँ पर ग्रांट मिल जाएगी। इस तरह बात की जा रही है। ग्रामीण क्षेत्र के व्यक्तिगत उद्यमियों हेतु 25 लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। योजना का लाभ 18 से 50 वर्ष की आयु के लाभार्थियों को प्राप्त होगा। 15 लाख रुपए से ऊपर की परियोजना हेतु हाई स्कूल पास होना जरूरी है। लाभार्थियों को 7 दिन के उद्यमिता प्रशिक्षण का प्रावधान है और इस योजना के तहत नोडल एजेंसी उत्तर प्रदेश खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड है। अगली जो योजना है 181 महिला हेल्पलाइन के रेस्क्यू वाहनों का फ्लैग ऑफ द मुखबिर योजना। 24 जून 2017 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में एक सौ इक्यासी महिला हेल्पलाइन के चौंसठ रेस्क्यू वाहनों को फ्लैग ऑफ किया तथा कन्या भ्रूण हत्या रोकने हेतु मुखबिर योजना का शुभारंभ किया। एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है कि मुखबिर योजना के हेल्पलाइन नंबर 181 है। साथ ही साथ ऐसे पूछा जा सकता है कि मुखबिर योजना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। ऑप्शन में डाल देंगे कन्या भ्रूण हत्या, दूसरा ऑप्शन डाल देंगे बी में कि बिजली चोरी को रोकने से बचाना। इस तरह आपसे ऑप्शन में डाल देंगे तो आपका जो आंसर होगा वो हो गया कन्या भ्रूण हत्या रोकने हेतु है। राज्य सरकार द्वारा लखनऊ में स्थित केंद्रीकृत कॉल सेंटर के माध्यम से टोल फ्री महिला हेल्पलाइन नंबर 181 का संचालन किया जा रहा है। मुखबिर योजना के माध्यम से भ्रूण हत्या के विषय में जनता से गोपनीय रूप से सूचना प्राप्त की जाएगी। इस सूचना के आधार पर लिंग चयन के पश्चात विशेष लिंग की भ्रूण हत्या के अवैध कार्य में संलिप्त व्यक्तियों और संस्थाओं के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी और उन्हें दंडित भी किया जाएगा। गोपनीय सूचनादाता को 2 लाख रुपए तक की प्रोत्साहन राशि भी प्रदान की जाएगी तथा साथ ही सूचनादाता का नाम गोपनीय रखा जाएगा। तो 2 लाख रुपए की बात की जा रही है तो प्रोत्साहन है तो लोग जो है सोचेंगे भी। अगला है आपका क्या है, मनरेगा। तो मनरेगा का उद्देश्य ऐसे प्रत्येक ग्रामीण परिवार जिनके वयस्क सदस्य अकुशल यानी अनस्किल्ड वर्क की बात की जा रही है, अकुशल शारीरिक श्रम कार्य करना चाहते हैं तो उनको एक वित्त वर्ष में कम से कम 100 दिनों का गारंटी शुदा मजदूरी रोजगार उपलब्ध कराना है।
तो याद रखना मनरेगा के तहत कितना है, सौ दिन का काम मिलता है। और उत्तर प्रदेश में मनरेगा जो है वो दो फरवरी दो हज़ार छः ईस्वी से लागू है। केंद्र सरकार अकुशल श्रम में हंड्रेड परसेंट योगदान देती है, जबकि वहीं मटेरियल में कितना रेशियो है, पचहत्तर ही देती है, बाकी पच्चीस जो है केंद्र राज्य सरकार खर्च करती है। सामग्री अंश में केंद्र एवं राज्य सरकार का अंश जो है वो पचहत्तर और पच्चीस शामिल है। मनरेगा के अनुसार ला, लागत के अनुसार कम से कम पचास प्रतिशत कार्य ग्राम पंचायतों के माध्यम से क्रियान्वित किया जाना चाहिए। मानी मनरेगा के तहत जो रेशियो है कि पचास परसेंट तो जो है वो ग्राम पंचायत के माध्यम से ही करना चाहिए, जो बाकी जो बचेंगे वो अपना जाएंगे। जानते हैं त्रिस्तरीय व्यवस्था है पंचायत में, तो हो जाता है आपका ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला परिषद। तो बाकी और जो है ऊपर ही चले जाएंगे पचास परसेंट, पचास परसेंट गाँव के तहत जो है मनरेगा में काम के तहत करना चाहिए। मनरेगा योजना के अंतर्गत एक जनवरी 2014 से प्रदेश में ई एफ एम एस प्रणाली लागू की गई है, जिसका फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक फंड मैनेजमेंट सिस्टम। इस प्रणाली के द्वारा कार्यदायी संस्थाओं को राज्य रोजगार गारंटी निधि से जोड़ा गया है। कार्य संस्थाएं हैं ग्राम पंचायतें, क्षेत्र पंचायतें, जिला पंचायत एवं अन्य ऑनलाइन विभाग हैं। अगला जो मिशन है वो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन वर्ष 2011 से उत्तर प्रदेश में लागू है। इस योजना के क्रियान्वयन के लिए वर्ष 2011 में उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन संस्था का गठन किया गया है। यह संस्था ग्राम विकास विभाग के संरक्षण में एक स्वायत्त संस्था है। एक अप्रैल 2013 से पहले चल रही स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को पुनर्गठित करके पूरे देश में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के रूप में संचालित की जा रही है। इस महत्वाकांक्षी योजना का उद्देश्य ग्रामीण गरीब ग्रामीण परिवारों तक पहुंचकर पहुंच बनाना, उन्हें सतत आजीविका के अवसर से जोड़ना है। इस योजना का जो लक्ष्य है वो कब तक है, याद रखना है, वर्ष 2024-25 तक प्रदेश के समस्त विकास खंडों में 1.08 करोड़ ग्रामीण परिवारों के 9.8 लाख महिला स्वयं सहायता समूहों का गठन करना है। इन समूहों के माध्यम से स्वतः रोजगार के अवसर देकर गरीबी के स्तर को अत्यंत कम करना है। इस योजना में गठित होने वाले महिला स्वयं सहायता समूहों में कम से कम 50 प्रतिशत एस सी एस टी और 20 परसेंट अल्पसंख्यक और 3 परसेंट दिव्यांग लाभार्थियों की भागीदारी निश्चित करने का प्रावधान भी किया गया है।
आजीविका मिशन ने कौशल उन्नयन तथा नियोजन हेतु उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन के साथ साथ साझेदारी की है। अगला जो कार्यक्रम है वो राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम है। इस योजना का लक्ष्य ग्रामीण भारत में सभी के लिए सभी समय में सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराना है। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2011 से वर्ष 2022 तक ग्रामीण पेयजल संकट के लिए स्ट्रेटजिक प्लान तैयार किया गया है। तो टाइम पीरियड याद रखना वर्ष 2011 से लेकर के 22 तक है। इस स्ट्रेटजिक एक्सक्यूज मी इस स्ट्रेटजिक प्लान के लक्ष्य निम्नवत हैं। वर्ष 2022 तक ग्रामीण व्यक्ति को उसके घर तक या घर से अधिकतम 50 मीटर की दूरी तक 70 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन के मानक के आधार पर बिना किसी आर्थिक या सामाजिक भेदभाव के पेयजल की आपूर्ति सुनिश्चित करना है। तो इस पे आधारित आपसे प्रश्न 2015 में पूछा जा चुका है, आपसे प्रश्न देखने को मिला होगा, साथ ही इस चैप्टर में भी कवर करके आ रहे हो। साथ ही साथ अगला तथ्य है कि राज्य अपने स्तर से अधिक मात्रा में आपूर्ति के मानक यथा सौ लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन भी निर्धारित कर सकता है। मिनिमम सत्तर लीटर तो वही है, राज्य सरकार चाहे तो सौ लीटर भी निर्धारित कर सकता है। अगली जो योजना है वो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से संबंधित तथ्य हैं। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 25 दिसंबर 2000 ईस्वी को पूरे देश में लागू की गई है। इस योजना के अंतर्गत 500 से अधिक जनसंख्या वाले गैर संपर्क मार्ग वाले गांवों को सभी मौसमों में सभी मौसमों में चलने वाली पक्की सड़क से जोड़ा जाना है। वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह से प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का क्रियान्वयन परिवर्तित स्वरूप में परिवर्तन किए जाने का निर्णय भारत सरकार ने लिया है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना टू एक मई 2013 को शुरू किया गया था और पूरा होने के बाद इसके तीसरे चरण 18 दिसंबर 2019 को शुरुआत की गई है। अब यह योजना प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना थ्री के नाम से जानी जाएगी। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना टू के क्रियान्वयन में वित्तीय सहभागिता राज्य सरकार की 25 प्रतिशत और वहीं पर केंद्र सरकार का 75 परसेंट। तो रेशियो भी आपको याद रखना है खर्चे का। अगली जो योजना है जिसके अंतर्गत एग्जाम में पूछा गया प्रश्न भी हुआ है आपके, अभी करके आ रहे हो, तो अंबेडकर विशेष रोजगार योजना, इस योजना के अंतर्गत न्यूनतम 22 प्रतिशत लाभार्थी अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के होंगे।
इस योजना के अंतर्गत ऐसे लाभार्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी जो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन व अन्य योजना या विभाग से जो है वो प्रशिक्षण क्या है प्राप्त हो। इस योजना के अंतर्गत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के परिवारों के लाभार्थियों के लिए प्रति इकाई लागत का तैंतीस प्रतिशत या अधिकतम दस हजार रुपये तक का राजकीय सहायता शासकीय अनुदान की सुविधा दी जाती है। अन्य लाभार्थियों के लिए पच्चीस प्रतिशत या अधिकतम साढ़े सात हजार रुपये तक राजकीय सहायता या शासकीय अनुदान की सुविधा हो जाती है। यह तथ्य आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसी से प्रश्न बनकर आया था, जिसका आंसर रहा है कि पच्चीस प्रतिशत और अमाउंट जो है साढ़े सात रुपये। आगे बढ़ते हैं। अगली जो योजना है वो वरिष्ठ नागरिक स्वास्थ्य बीमा योजना है। उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा 22 दिसंबर 2016 को वरिष्ठ नागरिक स्वास्थ्य बीमा योजना प्रारंभ करने का निर्णय लिया गया है। योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा 60 वर्ष या उससे अधिक की आयु के वरिष्ठ नागरिकों को उपचार हेतु अधिकतम तीस हजार रुपये की चिकित्सीय सुविधा प्रदान की जाएगी। इस योजना का लाभ बीपीएल श्रेणी एवं अन्य लक्षित वर्ग के चयनित परिवारों के वरिष्ठ नागरिकों को ही प्राप्त होगा। यदि परिवार में एक से अधिक वरिष्ठ नागरिक हैं तो प्रत्येक वरिष्ठ नागरिक के इलाज हेतु तीस हजार रुपये की धनराशि अलग से उपलब्ध कराई जाएगी। अगली जो योजना है वो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है और इसकी शुरुआत जो है एक जुलाई 2015 को की गई है। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना में वर्तमान में संचालित योजनाओं जैसे कि जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण मंत्रालय की त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, भूमि संसाधन विभाग की समेकित वाटरशेड प्रबंधन कार्यक्रम तथा कृषि एवं सहकारिता विभाग के खेत पर जल प्रबंधन को मिला दिया गया है। इस योजना हेतु वित्त वर्ष 2021-22 में ग्यारह हजार पाँच सौ अट्ठासी करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। योजना में केंद्र राज्य व्यय अनुपात, इसको जरूर रखना याद, अनुपात आपसे अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इस योजना के तहत केंद्र सरकार खर्च करती है सौ में पचहत्तर रुपये और राज्य सरकार खर्च करती है पच्चीस रुपये। वहीं पर जबकि जो स्पेशल मेजर, स्पेशल यानी जो स्पेशल दर्जा प्राप्त जो राज्य हैं उनके संदर्भ में या रेशियो, वहाँ पर राज्य सरकार दस ही परसेंट खर्च करती है, बाकी नब्बे परसेंट जो है वो राज्य सरकार खर्च कर यानी केंद्र सरकार करती है।
अगली जो योजना है वो मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना है। तो खेत की मिट्टी की सेहत की जांच हेतु 19 फरवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के सूरतगढ़ में मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का शुभारंभ किया है। केंद्र सरकार की इस परियोजना के तहत किसान अपने खेत की मिट्टी की जांच कराते हैं। मृदा स्वास्थ्य कार्ड वस्तुतः एक ऐसा कार्ड है जिसमें मिट्टी के स्वास्थ्य की वर्तमान स्थिति के बारे में सूचनाएं संग्रहित की जाती हैं। अगला पॉइंट है e national agriculture market that is e NAM. तो 14 अप्रैल 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्रीय कृषि बाजार के लिए ई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म ई नाम की प्रायोगिक परियोजना का शुभारंभ किया गया है। ई नाम वस्तुतः अखिल भारतीय इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग पोर्टल है जो निवर्तमान कृषि उपज विपणन समितियों की मंडियों को एकीकृत कर कृषि जिन्सों हेतु एकीकृत राष्ट्रीय बाजार का विकास करता है। अगला है आपका किसान क्रेडिट कार्ड योजना। तो कृषि की संवेदनशीलता तथा इसकी विशेष आवश्यकताओं के आलोक में किसानों को संस्थागत स्रोतों that is बैंकों के माध्यम से पर्याप्त मात्रा में आसानी से तथा समय पर ऋण उपलब्ध कराने हेतु तत्कालीन वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा ने उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे के बजट में किसान क्रेडिट कार्ड नामक एक महत्वाकांक्षी योजना की शुरुआत की थी। एग्जाम में ऐसे पूछा तो नहीं जाएगा, मान लीजिए पूछा जाता है कि तत्कालीन वित्त मंत्री कौन रहे हैं जिनकी समय में किसान क्रेडिट कार्ड योजना की घोषणा की गई थी, तो यशवंत सिन्हा रहे हैं। ईयर आपको जरूर याद रखना है, इसकी घोषणा उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में की गई है। आरबी गुप्ता कमेटी की अनुशंसा पर आधारित इस योजना को अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानबे में प्रारंभ किया गया है। तो याद रखना है केसीसी का शुभारंभ अट्ठारह उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में अगस्त में की गई है और ये किस कमेटी की अनुशंसा पर, तो आरबी गुप्ता। इस योजना के अंतर्गत पारदर्शी प्रणाली के जरिए किसानों की अधिकतम साख सीमा का निर्धारण कर दिया जाता है। इस साख सीमा के भीतर किसान वर्ष भर में अपनी आवश्यकता अनुसार धन निकाल सकता है और किसान द्वारा जितना धन निकाला जाएगा केवल उसी पर उसे ब्याज का भुगतान करना होगा। अगला है आपका राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। इस अधिनियम के अंतर्गत 75% ग्रामीण आबादी तथा 50% शहरी आबादी अर्थात लगभग दो तिहाई आबादी को कवर करने का प्रावधान है। यह अधिनियम देश के नागरिकों को भोजन की कानूनी गारंटी प्रदान करता है। भोजन की कानूनी गारंटी कौन? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। इस अधिनियम के अंतर्गत पात्र परिवारों को तीन रुपये, दो रुपये तथा एक रुपये प्रति किलोग्राम की सहायक यानी सब्सिडी कीमत पर क्रमशः चावल, गेहूं और मोटे अनाज जैसे कि चना वगैरह जो है वो की पाँच किलोग्राम मात्रा प्रति व्यक्ति प्रति माह प्रदान की जाएगी।
अधिनियम में 18 वर्ष या उससे अधिक उम्र की महिलाओं का नाम मुखिया के तौर पर नामित करने और उन्हीं के नाम पर राशन कार्ड जारी करने का प्रावधान है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट फैक्ट यही है कि याद रखना है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत जो राशन कार्ड बनता है उसमें जो मुखिया होती है उनका जो है वह महिला ही मुखिया होती हैं जिनकी उम्र 18 वर्ष या उससे अधिक हो, यही प्रावधान है। और यदि ऐसा नहीं है तो परिवार के सबसे बड़े पुरुष सदस्य को मुखिया के तौर पर नामित करने का प्रावधान है। महिला नहीं है तो लाभ जरूर मिलेगा, लेकिन जो सबसे बड़े पुरुष सदस्य हैं उम्र में उन्हीं को आप जो है मुखिया नामित कीजिए। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में महिलाओं और बच्चों को पौष्टिक सहायता प्रदान करने संबंधी विशेष प्रावधान दिए गए किए गए हैं। अधिनियम के माध्यम से 14 वर्ष तक की आयु के बच्चों को निर्धारित पौष्टिक मानकों के अनुरूप भोजन की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को गर्भावस्था के दौरान एवं बच्चे के जन्म के छः माह बाद तक भोजन की अतिरिक्त न्यूनतम छः हजार रुपये मातृत्व लाभ प्रदान करने का भी प्रावधान किया गया है। अगली जो योजना है वो दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। देश के ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों के स्वरोजगार उन्मुखता तथा आयजनक गतिविधियों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से वर्ष 1999 ईस्वी से स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना की शुरुआत की गई है। कालांतर में इसे और व्यवहारिक बनाते हुए इसका राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के रूप में पुनर्गठित किया गया तथा पुनर्गठित स्वरूप में इसकी औपचारिक शुरुआत 3 जून 2011 को की गई। बस इतना ही याद रखो कि स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना की शुरुआत 1999 में की गई है। अगला पॉइंट है कि नवंबर 2015 से इस योजना का नया नाम that is Deendayal Antyodaya Yojana राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन कर दिया गया है नवंबर 2015 में। अगला तथ्य है कि इसका जो उद्देश्य है वो गरीबी को कम करने हेतु गरीब परिवारों को लाभकारी स्वरोजगार तथा कुशल मजदूरी रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाना है, जिससे उनकी आजीविका में सतत क्या है सुधार हो। इस योजना के तहत यह सुनिश्चित किया जाएगा कि प्रत्येक अभिज्ञात ग्रामीण गरीब परिवार की कम से कम एक महिला सदस्य को समयबद्ध तरीके से स्वयं सहायता समूह के अंतर्गत लाया जाए। समाज के असुरक्षित वर्गों तक पहुंच सुनिश्चित करने के लिए इस योजना के कुल व्यक्तिगत लाभार्थियों में 50% अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की 50% महिलाएं, 15% अल्पसंख्यक तथा 3% शारीरिक रूप से अक्षम लोगों को शामिल किया जाएगा, यानी जो दिव्यांग होंगे।
अगला पॉइंट है कि ये जो योजना है एक केंद्र प्रायोजित योजना है, केंद्र प्रायोजित योजना, और इस कार्यक्रम का वित्तीय जो वित्तीयन है वो केंद्र एवं राज्यों द्वारा 75 और 25 के रेशियो में जो है होगा। वहीं पर सिक्किम सहित जो उत्तर पूर्वी राज्य हैं उनका जो रेशियो हो 90 और 10 में होगा, जबकि केंद्र शासित प्रदेशों के लिए पूर्णता जो है वो केंद्र समर्पित यानी केंद्र जो है वो पैसा अदा करेगा। अगला है S H G self help group यानी स्वयं सहायता समूह गठन में सहायता हेतु एनजीओ अथवा समुदाय समन्वयकों, फैसिलिटेटरों आदि को दस हजार रुपये प्रति सेल्फ हेल्प ग्रुप प्रदान की जाएंगी। सामान्यतया यानी जो सामान्य श्रेणी के लाभार्थी हैं उनको स्वरोजगार हेतु पंद्रह हजार रुपये, जबकि एस सी एस टी वर्ग के व्यक्तियों को स्वरोजगार हेतु बीस हजार रुपये की पूंजी सब्सिडी प्रदान की जाएगी। तो यही तथ्य आपके लिए एग्जाम में पूछे जाने वाले होते हैं, इनको याद जरूर रखना है। साथ ही साथ क्षमता निर्माण एवं कौशल प्रशिक्षण के लिए प्रति जो लाभार्थी अमाउंट है वह साढ़े सात हजार रुपये का प्रावधान है। अगली जो परियोजना है वो खादी गांव परियोजना है। तो ग्रामीण इलाकों में रोजगार को बढ़ाने, ग्रामीण गरीबी को कम करने और गांव से शहरों की तरफ बढ़ रहे पलायन को रोकने के उद्देश्य से खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा खादी गांव नामक परियोजना का शुरुआत की गई है। ज्ञातव्य है कि खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग एमएसएमई मंत्रालय के अधीन काम करता है। अगला है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। तो जनसंख्या लाभांश का फायदा उठाने के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 1500 करोड़ रुपए की लागत वाली प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को 20 मार्च 2015 को मंजूरी प्रदान की तथा इसे 15 जुलाई 2015 को प्रारंभ किया गया। तो याद रखना है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की जो शुरुआत हुई है वह 15 जुलाई 2015 को, जिसके तहत अगले एक वर्ष में 24 लाख रुपए, माफ़ कीजिएगा 24 लाख युवाओं को प्रशिक्षित करने का लक्ष्य रखा गया था। एक वर्ष तक योजना के कुशल कार्यान्वयन के बाद कैबिनेट मंत्रालय द्वारा 4 वर्षों यानी 2016 से 20 के लिए इस योजना को बढ़ाया गया तथा इसके लिए 12,000 करोड़ रुपए आवंटित करने की घोषणा भी की गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 दिसंबर 2016 को देश के पहले भारतीय कौशल संस्थान की आधारशिला कानपुर में रखी। तो एग्जाम में यदि पूछा जाता है कि देश का पहला भारतीय कौशल संस्थान कहाँ पर जो है, है तो याद रखना इसकी आधारशिला कानपुर में रखी गई। प्रशिक्षण देते समय श्रम बाजार में नवप्रवेशी और 10वीं तथा 12वीं की पढ़ाई के बीच में छोड़ने वाले छात्रों को प्रशिक्षित करने पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। योजना में प्रत्येक प्रशिक्षु को औसतन कितना है तो आठ हजार रुपये का आर्थिक सहयोग भी दिया जा रहा है। तो यही सब एग्जाम में पूछे जाने वाले तथ्य होते हैं।
15 जनवरी 2021 को इस योजना के तीसरे चरण का भी शुभारंभ किया गया है। 300 से अधिक पाठ्यक्रमों के साथ लगभग 600 केंद्रों में यह योजना क्या है, शुरू की गई है। अगली जो पॉलिसी है वो राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 है। तो 15 मार्च 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 को अनुमोदित किया गया। यह नीति सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्राप्त करने तथा वहनीय लागत पर सभी को गुणवत्तायुक्त स्वास्थ्य देखभाल सेवाएं उपलब्ध कराने हेतु लक्षित हैं, जिसके लक्ष्य हैं जीवन प्रत्याशा एवं स्वास्थ्य जीवन है। तो जन्म के समय जीवन प्रत्याशा को साढ़े सड़सठ से बढ़ाकर 2025 तक कितना करना है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना है। 2025 तक सत याद रखना है दोस्तों, जीवन प्रत्याशा जो है वो 2025 तक साढ़े सड़सठ से कितना करना है, 70 करना है। वर्ष 2025 तक राष्ट्रीय एवं उपराष्ट्रीय स्तर पर कुल जो प्रजनन दर है उसको घटाकर 2.1 तक करना है। तथ्य इंपॉर्टेंट है, ऐसे तथ्यों को यूपीपीसीएस में पूछा जा चुका है। अगला है आपका मृत्यु दर। 5 वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु दर को कम कर वर्ष 2025 तक 23 तक लाना है, जबकि मातृ मृत्यु दर को देखेंगे तो 2020 तक 100 के स्तर पर लाना है। वहीं पर नवजात शिशु मृत्यु दर जो है इसको वर्ष 2019 तक घटाकर 28 करना है। अगला है रोग प्रसार घटनाओं में कमी से संबंधित। तो वर्ष 2022 तक एच I V AIDS के लिए नब्बे टू नब्बे टू नब्बे के वैश्विक लक्ष्य को प्राप्त करना, अर्थात वर्ष 2020 तक 90% एच I V संक्रमित लोगों को अपनी एच I V स्थिति के बारे में पता हो। एच I V संक्रमित 90% व्यक्तियों को अस्थायी एंटी रेट्रोवायरल चिकित्सा प्राप्त हो और एंटी रेट्रोवायरल चिकित्सा प्राप्त करने वाले 90% लोगों में विषाणु की रोकथाम सुनिश्चित हो। वर्ष 2018 तक कुष्ठ रोग और वर्ष 2017 तक कालाजार तथा हाथी पाँव का उन्मूलन करना तथा इस स्थिति को दबाए बनाए रखना है। तो याद रखना कुष्ठ रोग का जो रहा कि 2018 तक 17 तक कालाजार को और जो हाथी पाँव है इसको उन्मूलन को जो है ख़त्म करना था। यहीं पर अगला है आपका स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित कवरेज का। तो वर्ष 2025 तक मौजूदा सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं के उपयोग में 50% की वृद्धि करना है। स्वास्थ्य सेवा से संबंधित पार क्षेत्रीय लक्ष्य है। तंबाकू उपयोग के मामलों में वर्तमान स्तर की तुलना में वर्ष 2020 तक 15% तक की तथा 2025 तक 30% तक की कमी लाना। तो इस टारगेट को याद रखना, ये सब एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि वर्तमान स्तर की तुलना में वर्ष 2022 तक 15% की कमी है और वर्ष 2025 तक 30% तक की कमी लाना है तंबाकू उपयोग में। अगला टारगेट है कि वर्ष 2022 तक सभी के लिए सुरक्षित जल एवं स्वच्छता तक पहुंच को सुनिश्चित करना है। अगला है सेक्टर जो है वो स्वास्थ्य वित्त से संबंधित है। तो सरकार द्वारा स्वास्थ्य क्षेत्र पर खर्च को सकल घरेलू उत्पाद के वर्तमान में 1.15% से बढ़ाकर वर्ष 2025 तक कितना करना है, 2.5% करना है। साथ ही साथ राज्यों के स्वास्थ्य क्षेत्र पर व्यय को बढ़ाकर वर्ष 2020 तक उनके बजट का 8% से अधिक करना। अगला है राष्ट्रीय वयोश्री योजना। तो 1 अप्रैल 2017 ईस्वी को राष्ट्रीय वयोश्री योजना का शुभारंभ आंध्र प्रदेश के नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट से किया गया है। ज्ञातव्य है कि वर्ष 2015-16 के बजट में इस योजना के गठन का प्रस्ताव किया गया था। वो सब कहानियाँ इंपॉर्टेंट नहीं है, याद रखना इतना ही आपको कि राष्ट्रीय वयोश्री योजना का शुभारंभ कब किया गया है, 1 अप्रैल 2017 को। आयु संबंधी बीमारियों that is come दृष्टि, सुनने में परेशानी, दांतों का टूट जाना एवं विकलांगता आदि का सामना कर रहे गरीबी रेखा के नीचे की श्रेणी के वरिष्ठ नागरिकों को जीवन यापन के लिए आवश्यक उपकरण प्रदान कर उनके जीवन को सामान्य बनाना तथा परिवारों के सदस्यों एवं देख रेख करने वालों पर उनकी निर्भरता को कम करना है। अगली जो योजना है, अगला जो है वो है आपका बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तो इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत जिले से प्रारंभ किया गया था। इसका उद्देश्य है लिंग आधारित भेदभाव की रोकथाम और लिंग चयन का उन्मूलन, बालिकाओं की उत्तरजीविता और सुरक्षा सुनिश्चित करना, बालिकाओं की शिक्षा और भागीदारी को सुनिश्चित करना है। अगली जो योजना है वो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है। तो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले निर्धन परिवारों को स्वच्छ ईंधन उपलब्ध कराने हेतु स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन की टैगलाइन के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत की है। इसका लक्ष्य वर्ष 2020 तक गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे 8 करोड़ परिवारों की महिलाओं को निःशुल्क रसोई गैस कनेक्शन प्रदान करना था। बीपीएल परिवारों के प्रदेश प्रत्येक एलपीजी कनेक्शन पर 1600 रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान की जा रही है।
10 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उज्ज्वला योजना टू का शुभारंभ किया गया। उत्तर प्रदेश के महोबा में एलपीजी कनेक्शन सौंप कर इसका शुभारंभ किया गया है। तो आपसे जो लेटेस्ट पूछा जाना है, यदि पूछा जाता है कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब की गई है, तो 1 मई 2016 को बलिया से। वहीं पर लेटेस्ट यानी इसका जो दूसरा है प्रधानमंत्री योजना योजना टू का जो शुभारंभ किया गया है वह 10 अगस्त 2021 को, और यह कहाँ से, तो उत्तर प्रदेश महोबा से। अगली योजना है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूर्ण होने तक सबके लिए आवास के उद्देश्य की प्राप्ति हेतु भारत सरकार ने एक व्यापक मिशन 2022 तक सबके लिए आवास शुरू किया था। याद रखना है प्रधानमंत्री आवास योजना का जो लक्ष्य है वह वर्ष 2022 तक सबके लिए आवास होना है। 23 मार्च 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय कैबिनेट द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ग्रामीण आवास योजना के क्रियान्वयन को अनुमति प्रदान की गई है। योजना का औपचारिक शुभारंभ कब किया गया है, तो 20 नवंबर 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आगरा से किया गया है। ये सब आपसे पूछा जा सकने वाले पॉइंट होते हैं। योजना के तहत समतल क्षेत्रों में प्रति आवास एक लाख बीस हजार जबकि पहाड़ी क्षेत्रों में एक लाख तीस हजार तक की सहायता का प्रावधान किया गया है। लाभान्वितों की पहचान के लिए सामाजिक आर्थिक जातीय जनगणना 2011 का उपयोग किया गया है। आवासों के निर्माण की लागत केंद्र एवं राज्यों के मध्य समतल क्षेत्रों के लिए जो रेशियो है वह साठ चालीस का रेशियो है, जबकि वहीं पहाड़ी और उत्तर पूर्वी क्षेत्रों के लिए देखेंगे तो नब्बे और दस का रेशियो है। लाभान्वित को सत्तर हजार रुपये तक का ऋण लेने की सुविधा भी प्रदान की गई है। आवास के निर्माण हेतु क्षेत्रफल को मौजूदा 20 वर्ग मीटर से बढ़ाकर 25 वर्ग मीटर कर दिया गया है। अगली जो योजना है वो दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना है। तो नवंबर 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना को स्वीकृति प्रदान की गई है और 25 जुलाई 2015 ईस्वी को पटना में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस योजना का औपचारिक शुभारंभ किया है। तो याद रखना है दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना की शुरुआत पटना में 25 जुलाई 2015 को की गई है और इसका लक्ष्य है अविद्युतीकृत जो गांव हैं उनको विद्युतीकृत करना है।
अगली जो योजना है वो सांसद आदर्श ग्राम योजना है। तो सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 अक्टूबर 2014 को लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जयंती के अवसर पर की गई है। यह योजना मुख्यतया ग्रामीण विकास पर केंद्रित है। राष्ट्रीय स्तर पर ग्रामीण विकास मंत्रालय सांसद आदर्श ग्राम योजना के कार्यान्वयन के लिए नोडल मंत्रालय है। इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक सांसद द्वारा वर्ष 2019 तक तीन गांव, कितने गांव? तीन गांवों को बुनियादी एवं संस्थागत ढांचा विकसित करने हेतु गोद लिया गया है। इसके माध्यम से मार्च 2019 तक तीन आदर्श ग्रामों को विकसित करने का भी कार्य किया गया। इसके बाद पांच और गांवों का प्रतिवर्ष चयन किया जाएगा और उनके विकास कार्य को वर्ष 2024 तक, एक्सक्यूज मी, वर्ष 2024 तक पूरा किया जाएगा। अगली योजना है प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान है। तो विमुद्रीकरण के बाद, यानी जो नोटबंदी हुआ था उसके बाद देश में डिजिटल लेन देन को प्रोत्साहित करने की प्रक्रिया के दौरान जो सबसे बड़ी बात उभर कर सामने आई वो यह है कि देश के ग्रामीण क्षेत्रों में तुलनात्मक रूप से डिजिटल साक्षरता का प्रतिशत बहुत कम है। वर्ष 2014 में शिक्षा पर एनएसएसओ के इकहत्तरवें सर्वेक्षण के अनुसार केवल 6% ग्रामीण परिवारों के पास कंप्यूटर है, अर्थात चौरानबे प्रतिशत ग्रामीण परिवारों के पास कंप्यूटर नहीं है। इसी परिप्रेक्ष्य में 8 फरवरी 2017 ईस्वी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान को स्वीकृति प्रदान की गई। अगला है ताप विद्युत परियोजनाएं। तो ऊर्जा वर्तमान में मानव की प्राथमिक आवश्यकता बन गई है। बढ़ती जनसंख्या तथा बढ़ती औद्योगिक क्रियाकलापों के साथ ऊर्जा की मांग भी बढ़ती जा रही है। प्रदेश सरकार द्वारा विद्युत की बढ़ती मांग के मद्देनजर विद्युत उत्पादन बढ़ाने हेतु महत्वपूर्ण प्रयास किए जा रहे हैं। 30 नवंबर 2021 की स्थिति के अनुसार उत्तर प्रदेश में विद्युत की कुल संस्थापित जो क्षमता है वह तीस हजार पाँच सौ सोलह दशमलव जीरो आठ मेगावाट है। इसके अंतर्गत तापीय ऊर्जा तापीय ऊर्जा जो है पच्चीस हजार दो सौ बाईस दशमलव एक चार मेगावाट, परमाणु ऊर्जा चार सौ चालीस मेगावाट, जल विद्युत पाँच सौ एक दशमलव सात मेगावाट एवं नवीकरणीय ऊर्जा चार हजार तीन सौ बावन दशमलव तीन चार मेगावाट का योगदान करते हैं।
तापीय ऊर्जा के अंतर्गत कोयला आधारित संयंत्रों की तेईस हजार सात सौ उनतीस मेगावाट एवं गैस आधारित संयंत्रों की चौदह सौ तिरानवे दशमलव एक चार मेगावाट संस्थापित क्षमता है। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम that is NTPC द्वारा स्थापित ताप विद्युत संयंत्र कौन कौन से हैं, याद जरूर रखना। वह है सिंगरौली सोनभद्र, रिहंद सोनभद्र, दादरी गौतम बुद्ध नगर में और ऊंचाहार रायबरेली में, जबकि टांडा अंबेडकर नगर एवं औरैया में। तो एनटीपीसी द्वारा ये स्थापित क्या है, संयंत्र हैं विद्युत ताप, ठीक है। औरैया गैस आधारित, दादरी गैस एवं कोयला आधारित तथा शेष कोयला आधारित ताप संयंत्र हैं। मेजा ताप विद्युत संयंत्र प्रयागराज, एनटीपीसी एवं उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड यूपीआरवीयूएनएल की संयुक्त परियोजना है मेजा ताप विद्युत संयंत्र। अगला है बारह ताप विद्युत संयंत्र यू थ्री प्रयागराज। तो Prayagraj power generation company limited द्वारा स्थापित निजी क्षेत्र का ताप विद्युत संयंत्र है। उत्तर प्रदेश के राज्य विद्युत उत्पादन निगम के ताप विद्युत संयंत्र जो कि निर्माणाधीन सहित आप देखेंगे तो अनपरा है सोनभद्र का, ओबरा सोनभद्र, हरदुआगंज, अलीगढ़, जवाहरपुर, एटा, पनकी कानपुर और परीक्षा जो है झांसी। कानपुर स्थित निर्माणाधीन घाटमपुर ताप विद्युत संयंत्र एवं नेवली लिग्नाइट कॉरपोरेशन की जो है वो संयुक्त परियोजना है। अगला है ओबरा ताप विद्युत संयंत्र, इसका निर्माण उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में रूस के सहयोग से, किसके सहयोग से? रूस के सहयोग से प्रारंभ हुआ था। ओबरा ताप विद्युत संयंत्र के लिए भेल द्वारा मशीनरी दी गई है। ये सब यूपी जीके में भी आप कवर करेंगे। अनपरा ताप विद्युत संयंत्र की पहली तीन तथा छठी एवं सातवीं यूनिटों के लिए भेल द्वारा, जबकि चौथी और पांचवी यूनिटों के लिए मित्सुबिशी कॉरपोरेशन जापान द्वारा मशीनी दी गई थी। हरदुआगंज विस्तार टू ओबरासी, जवाहरपुर एवं पनकी विस्तार को कोयले की आपूर्ति शहरपुर जमार पानी कोल ब्लॉक से की जाएगी और यह कोयला ब्लॉक झारखंड की दुमका में स्थित है। सौर फोटोवोल्टिक तकनीक पर आधारित 100-100 किलोवाट क्षमता की दो परियोजनाएं उत्तर प्रदेश में कल्याणपुर, अलीगढ़ एवं घोसी जो कि मऊ में स्थापित की गई हैं। सौर फोटोवोल्टिक तकनीक पर आधारित एनटीपीसी की प्रदेश में सौर आधारित परिवर्तित परियोजनाएं हैं बिलहोर कानपुर जो कि 225 मेगावाट की है, दादरी मेगावाट ऊंचाहार 10 मेगावाट है, सिंगरौली 15 मेगावाट और औरैया का देखेंगे तो 20 मेगावाट है।
एनटीपीसी की सौर आधारित निर्माणाधीन परियोजनाएं हैं बिल्हौर जो कि पचासी मेगावाट की, औरैया बारह मेगावाट और रिहंद के बीस मेगावाट है। इसकी अतिरिक्त औरैया में बीस मेगावाट की तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना भी कार्यरत है। रेणुकूट स्थित हिंडाल्को एल्यूमिनियम संयंत्र को विद्युत आपूर्ति रिहंद परियोजना से होती है। एनटीपीसी की सिंगरौली में आठ मेगावाट की लघु जल विद्युत परियोजना एवं धुकवान झांसी में चौबीस मेगावाट की एक संयुक्त परियोजना है। उत्तर प्रदेश का एकमात्र परमाणु संयंत्र नरौरा बुलंदशहर में स्थापित है। एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखना। नरौरा परमाणु संयंत्र में 220 से 220 मेगावाट क्षमता के दो रिएक्टर कार्यरत हैं। नरौरा परमाणु संयंत्र से विद्युत का व्यावसायिक उत्पादन प्रथम इकाई से एक जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे से तथा द्वितीय इकाई से एक जुलाई उन्नीस सौ बानवे को शुरू हुआ है। अगला है आपका पोषण संवर्धन की ओर एक कदम अभियान। उत्तर प्रदेश में एक जुलाई से 30 सितंबर 2021 के मध्य एक से पाँच वर्ष तक के गहन अति कुपोषित व मध्यम अति कुपोषित बच्चों के स्वास्थ्य में सुधार हेतु पोषण संवर्धन की ओर एक कदम नामक अभियान चलाया गया। इस अभियान के तहत अंतर्गत चिन्हित सैम और मैम यानी कि जो कुपोषित हैं और मध्यम अति कुपोषित हैं, उन बच्चों के साथ उनकी माताओं के स्वास्थ्य प्रबंधन पर भी क्या है जोर दिया गया है। इस अभियान का खाका बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग ने तैयार किया है और यह अभियान तीन थीम that is पहले महीने की थीम है मातृ पोषण, दूसरे महीने की थीम बाल पोषण और तीसरे महीने की थीम प्रथम हजार दिवस होगी पर चलाया गया है। 2 अक्टूबर 2021 को गांधी जयंती के अवसर पर अभियान के दौरान कुपोषण की दर में गुणवत्ता परक कमी लाने वाले प्रत्येक जिले की तीन तीन आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं, मुख्य सेविकाओं और बाल विकास परियोजनाओं अधिकारियों को पुरस्कृत किया गया है। अगली जो परियोजना है वो अर्जुन सहायक परियोजना है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 11 मार्च 2021 को इस परियोजना को पुनः प्रारंभ किए जाने की घोषणा की है। अर्जुन सहायक परियोजना धसान नदी पर निर्मित की जा रही है, याद रखना है धसान नदी पर। 2600 करोड़ रुपए की यह सिंचाई परियोजना उत्तर प्रदेश के बांदा, महोबा, हमीरपुर जिलों के एक सौ अड़सठ गांवों में डेढ़ लाख किसानों को सिंचाई सुविधा प्रदान करेगी। तो याद रखना है कि अर्जुन सहायक परियोजना से लाभान्वित होने वाले जो जिले हैं बांदा, महोबा, हमीरपुर हैं और अर्जुन सहायक परियोजना धसान नदी पर अवस्थित है।
इस परियोजना के पूरा होने के बाद लगभग चार लाख लोगों को शुद्ध पेयजल मिलेगा। इस परियोजना के तहत लगभग पंद्रह हजार हेक्टेयर क्षेत्र को सिंचाई सुविधा प्राप्त होगी। बेतवा की सहायक नदी धसान नदी है। ध्यान देना है, धसान नदी किसकी सहायक नदी है? बेतवा की है। धसान नदी को प्राचीन काल में दसार्ण के नाम से भी जाना जाता था। ज्ञातव्य है कि अर्जुन सहायक परियोजना केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 2009 में प्रारंभ की गई थी। वर्ष 2015 में समाप्त होने वाली यह परियोजना पर्याप्त बजट न होने के कारण अब तक 45 प्रतिशत ही पूर्ण हो सकी थी। इस परियोजना के तहत इकहत्तर किलोमीटर लंबी नहर को तीन बांधों के साथ जोड़ते हुए कबरई डैम तक ले जाना है और धसान नदी मध्य प्रदेश के रायसेन जिले के बेगमगंज तहसील से निकलती है। अगली जो परियोजना है वो रसिन बांध परियोजना है। तो 10 मार्च 2021 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनपद चित्रकूट में बाणगंगा नदी पर निर्मित रसिन बांध परियोजना का लोकार्पण किया है। साथ ही इन्होंने चिल्लीमल आधुनिकीकरण पंप परियोजना का भी लोकार्पण किया है। वर्ष 2002-3 से प्रारंभ रसिन बांध परियोजना सरकारों की उपेक्षा के चलते 2019-20 में परी पूरी जो है कंप्लीट हुई है। इस परियोजना से सत्रह गांवों के लगभग तीन हजार छः सौ पैंतीस किसान लाभान्वित होंगे। उल्लेखनीय है कि यह जो परियोजना है मूलतः चौधरी चरण सिंह रसिन बांध परियोजना नाम से शुरू हुई थी, परंतु वर्तमान में बांध पर नवीन बोर्ड में अब इसका नाम रसिन बांध परियोजना ही रह गया है। अगली जो योजना है काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना है, that is मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना। तो 15 फरवरी 2021 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश के युवाओं के उत्कर्ष का मार्ग प्रशस्त करने की राज्य सरकार की एक अभिनव योजना that is Abhyuday योजना का शुभारंभ किया है। युवाओं को प्रतियोगी परीक्षाओं के निःशुल्क कोचिंग प्रदान करने के उद्देश्य से यह योजना प्रारंभ की गई है। अभ्युदय योजना के माध्यम से प्रतियोगी युवाओं को आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, पीसीएस सहित मेडिकल आईआईटी प्रवेश परीक्षाओं हेतु भी विशेषज्ञों का मार्गदर्शन प्राप्त होगा। अभ्युदय योजना को पहले चरण में 18 मंडल मुख्यालयों में प्रारंभ किया गया है।
नेक्स्ट है न्यू भाऊपुर न्यू खुर्जा खंड का उद्घाटन। उनतीस दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से पूर्वी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के न्यू भाऊपुर न्यू खुर्जा खंड का उद्घाटन किया गया है। 341 किलोमीटर लंबा यह खंड उत्तर प्रदेश में स्थित है और इसकी जो निर्माण लागत राशि है वह 5750 करोड़ रुपए है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने प्रयागराज में पूर्वी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के परिचालन नियंत्रण केंद्र का भी उद्घाटन किया है। यह नियंत्रण केंद्र ईडीएफसी के पूरे रूट के लिए कमांड सेंटर के रूप में कार्य करेगा। अठारह किलोमीटर लंबा यह रेल फ्रेट कॉरिडोर लुधियाना के साहनेवाल से प्रारंभ होकर लुधियाना के साहनेवाल से प्रारंभ होकर पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड राज्यों से गुजरकर पश्चिम बंगाल में कोलकाता के निकट दानकुनी में समाप्त होता है। इसका जो निर्माण है वो dedicated freight corridor corporation of India limited द्वारा किया जा रहा है। नेक्स्ट है मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना। तो 28 अगस्त 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार ने मेजर ध्यानचंद की जयंती से एक दिन पूर्व इस योजना का शुभारंभ किया। इसका उद्देश्य राज्य के उनतीस माफ कीजिएगा राज्य के उन्नीस अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों के घरों को पक्की सड़क से जोड़ना है। साथ ही भविष्य में इसमें और अधिक खिलाड़ियों को इस योजना में जोड़ा जाएगा। अगला है आपका प्रमुख नीतियां हैं। तो पहला है उत्तर प्रदेश ऑक्सीजन उत्पादन संवर्धन नीति 2021। 15 मई 2021 को प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश ऑक्सीजन उत्पादन संवर्धन नीति 2021 को स्वीकृति प्रदान की गई। Liquid oxygen, zeolite oxygen cylinder, oxygen concentrator, सहायक उपकरण, cryogenic tanker, iso tanker, oxygen भंडारण और परिवहन उपकरण सुविधाओं का निर्माण करने वाली उन इकाइयों को इस नीति के तहत प्रोत्साहन प्रदान किया जाएगा जिन्होंने 50 करोड़ रुपए से अधिक का निवेश किया हो। इच्छुक इकाइयों को अपने प्रस्ताव अधिसूचना जारी होने के छह महीने के अंदर देने होंगे। इस नीति के तहत 100 करोड़ रुपए तक के पूंजी निवेश प्रस्ताव औद्योगिक विकास मंत्री के समक्ष, जबकि इससे अधिक राशि के प्रस्ताव राज्य कैबिनेट के समक्ष प्रस्तुत किए जाएंगे।
इस नीति के तहत 100 करोड़ रुपए तक के पूंजी निवेश प्रस्ताव औद्योगिक विकास मंत्री की समक्ष, जब से अधिक से अधिक हो तो राज्य कैबिनेट की। नई नीति के तहत कैपिटल सब्सिडी तीन समान वार्षिक किस्तों में दी जाएगी, तीन समान, ठीक है। यह कैपिटल सब्सिडी बुंदेलखंड और पूर्वांचल में 25 प्रतिशत है, जबकि मध्यांचल में 20 प्रतिशत है। वहीं पर पश्चिमांचल में देखेंगे तो 15 प्रतिशत होगी। इसके अतिरिक्त पूर्वांचल और बुंदेलखंड में स्टाम्प ड्यूटी में 100 प्रतिशत की छूट, जबकि मध्यांचल में पचहत्तर प्रतिशत और पश्चिमांचल में 50 प्रतिशत तक की स्टाम्प ड्यूटी में छूट मिलेगी। इस नीति के कार्यान्वयन हेतु उच्च स्तरीय समिति गठित की गई है, जो नोडल संस्था इन्वेस्ट यूपी को प्राप्त आवेदन का मूल्यांकन कर इसकी संस्तुति करेगी। इस समिति की अध्यक्ष अवस्थापना और औद्योगिक विकास आयुक्त होंगे। इस नीति का मुख्य उद्देश्य प्रदेश में ऑक्सीजन उत्पादन के अवसरों को बढ़ावा देना तथा उत्तर प्रदेश की ऑक्सीजन उत्पादन के क्षेत्र में जो है वो आत्मनिर्भर बनाना है। इस नीति को 16 मई 2021 से लागू किया गया है और यह छः माह की अवधि के लिए वैध होगी। अगली जो नीति है उत्तर प्रदेश डेटा सेंटर नीति 2021 है। 25 जनवरी 2021 को उत्तर प्रदेश राज्य मंत्रिमंडल ने उत्तर प्रदेश डेटा सेंटर नीति 2021 को मंजूरी प्रदान की है। यह नीति अधिसूचना की तिथि से पाँच वर्ष तक अथवा उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कोई नई नीति संशोधन किए जाने तक लागू रहेगी। इस नीति के अंतर्गत राज्य में 250 मेगावाट डाटा सेंटर उद्योग विकसित किए जाने हैं और राज्य में बीस हजार करोड़ रुपए का निवेश आकृष्ट किए जाने तथा कम से कम तीन वर्ष में अत्याधुनिक निजी डेटा सेंटर पार्क स्थापित किए जाने का लक्ष्य है। इस नीति के अंतर्गत डेटा सेंटर पार्क्स और डेटा सेंटर इकाइयों को पूंजी उपादान, पूंजी उपादान, ब्याज उपादान, पूंजी के यानी भूमि के क्रय, पट्टे पर स्टाम्प ड्यूटी में छूट तथा ऊर्जा संबंधित वित्तीय प्रोत्साहनों के अतिरिक्त अन्य प्रोत्साहन भी प्रदान किए जाएंगे। बुंदेलखंड तथा पूर्वांचल क्षेत्रों के लिए अतिरिक्त विभिन्न गैर वित्तीय प्रोत्साहन भी प्रदान किए जाएंगे। डेटा सेंटर इकाइयों के आसपास बड़ी संख्या में सूचना प्रौद्योगिकी तथा सूचना प्रौद्योगिकी जनहित इकाइयों की स्थापना होती है। इस नीति से राज्य में तीन संभावित डेटा पार्क्स तथा दस डेटा सेंटर्स इकाइयों की स्थापना से लगभग चार हजार व्यक्तियों हेतु प्रत्यक्ष तथा दस हजार से बीस हजार व्यक्तियों के लिए अप्रत्यक्ष रोजगार सृजित होने की संभावना है। अगला है आपका उत्तर प्रदेश निर्यात नीति 2020-25। तो 25 नवंबर 2020 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश निर्यात नीति 2020-25 की प्रख्यापन का निर्णय लिया गया। इस नीति का उद्देश्य प्रदेश में निर्यात क्षेत्र में विकास एवं प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना, निर्यात सहायक संस्थानों को निर्यात संबंधी आवश्यक सहायता व सेवाएं प्रदान करना तथा राज्य से निर्यात में वृद्धि हेतु तकनीकी एवं भौतिक अवसंरचनाओं की स्थापना एवं विकास करना है। साथ ही निर्यातकों को प्रोत्साहित करने के लिए उद्योगों की निर्यात सामर्थ्य के विकास हेतु आवश्यक समर्थन प्रदान करना। स्थानीय प्रदेश में निर्मित उत्पादों हेतु वैश्विक बाजार में उपलब्ध अवसरों का चिन्हांकन करना, निर्यात संबंधी सर्वश्रेष्ठ प्रक्रियाओं को अंगीकृत करते हुए क्षमता विकास को प्रोत्साहित करना भी इसके उद्देश्यों में शामिल है। इस नीति में निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु क्रियान्वयन रणनीति बनाई गई है। क्रियान्वयन रणनीति के प्रमुख तथ्य इस प्रकार हैं। निर्यात प्रक्रिया का सरलीकरण, एकल खिड़की प्रणाली के माध्यम से प्रक्रियात्मक औपचारिकताओं को कम करते हुए राज्य के विभिन्न विभागों के निर्यात संबंधी प्रपत्रों की शीघ्र निस्तारण और निर्यातकों की समस्याओं के निवारण में निर्यात प्रोत्साहन ब्यूरो द्वारा समन्वय की भूमिका निभाना। Make in Uttar Pradesh, make in India के ब्रांड का विकास एवं प्रोत्साहन, निर्यात योग्य उत्पादों हेतु भौगोलिक संकेत पंजीयन प्राप्त करने में सहयोग करना है। निर्यात की प्रबल संभावनाओं वाले जनपदों के उत्पाद एवं सेवाओं को चिन्हित करते हुए उनके निर्यात प्रोत्साहन हेतु उत्पादकों एवं सेवा प्रदाताओं की क्षमता विकास तथा प्रशिक्षण कार्यक्रमों का आयोजन करना है। B to B to exchange, B to B exchange की स्थापना, जिससे राज्य के लघु एवं छोटे उद्यमी भी ऑनलाइन व्यापारिक सुविधा का लाभ प्राप्त कर सके। साथ ही इसमें सेवा क्षेत्र से निर्यात बढ़ाने हेतु विशेष प्रावधान किया जाना। उत्तर प्रदेश निर्यात तथा निर्यातकों हेतु एक विश्लेषणात्मक डाटाबेस का निर्माण, जिला निर्यात बंधु की बैठक का प्रत्येक तीन महीने में आयोजन आदि रणनीतियाँ शामिल हैं। उत्तर प्रदेश निर्यात नीति 2020 से 25 याद रखना है। निर्यात नीति का टाइम पीरियड 2020 से 25 के फोकस क्षेत्र में हस्तशिल्प, कृषि एवं प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद, इंजीनियरिंग गुड्स, हैंडलूम एवं टेक्सटाइल, चर्म उत्पाद, कालीन एवं दरिया, ग्लास एवं सिरेमिक उत्पाद, काष्ठ उत्पाद, स्पोर्ट्स, यानी आप जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत आते हैं उन सभी को यहाँ पर शामिल किया गया है। उत्तर प्रदेश निर्यात नीति 2020-25 याद रखना, यही सब पूछ लिया जाएगा। टाइम पीरियड बाकी जो लिखा है इसको पढ़ ही लीजिए एक बार, बाकी इसमें से कुछ खास पूछा नहीं जाने वाला है, एक टाइम पीरियड पूछ सकता है। क्रियान्वयन संबंधी कार्य उत्तर प्रदेश निर्यात प्रोत्साहन ब्यूरो द्वारा संपादित किए जाएंगे। इस नीति के अंतर्गत पात्र इकाइयों को प्रदान की जाने वाली सुविधाओं तथा अन्य अनुषांगिक क्रियाकलापों पर होने वाला व्यय बजट में प्रावधान धनराशि की सीमा के अंतर्गत रखा जाएगा। इस नीति के तहत पशु क्रय विक्रय हेतु ई हाट पोर्टल, कौन सा पोर्टल है? ई हाट पोर्टल विकसित किए जाएंगे। उत्तर प्रदेश निर्यात नीति 2020-25 के माध्यम से कृषकों की आय को दोगुना करने के लिए कृषि क्षेत्र से निर्यात को बढ़ावा दिए जाने के उद्देश्य से सभी अवयवों को अंगीकृत किया जा सकेगा, जो उत्तर प्रदेश कृषि प्रोत्साहन नीति से क्या है, अनाच्छादित हैं।
साथ ही साथ खाद्य प्रसंस्करण से संबंधित निर्यातक इकाइयों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता सुनिश्चित किए जाने हेतु विशेष सेवाओं की हायर किए जाने पर वित्तीय सहायता का प्रावधान इस नीति में किया गया है। अगली जो पॉलिसी है उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति है 2020। तो 18 अगस्त 2020 को उत्तर प्रदेश राज्य मंत्रिमंडल ने उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 को मंजूरी प्रदान कर दी है। यह नीति संपूर्ण राज्य में प्रभावी होगी। साथ ही बुंदेलखंड एवं पूर्वांचल में निवेश के लिए प्रावधान किए गए हैं। इसके लक्ष्य आप देखेंगे तो चालीस हजार करोड़ रुपए का निवेश आकर्षित करना है। प्रदेश में तीन इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर की स्थापना करना है और प्रदेश में तीन उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना है। प्रदेश में घरेलू विदेशी निवेशकों द्वारा इलेक्ट्रॉनिक्स सिस्टम डिजाइन विनिर्माण पार्क की स्थापना भी करना है। प्रदेश में लगभग चार लाख रोजगार के अवसर प्रदान करना और फाइव इकाइयों के माध्यम से सेमीकंडक्टर्स निर्माण में निवेश आकर्षित करना है। नीति के अं-, नीति के अंतर्गत बनने वाली तीन इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्लस्टर कौन होंगे, यही आपको याद रखना है। तीन इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण जो क्लस्टर है, यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण में जेवर हवाई अड्डे के पास इलेक्ट्रॉनिक सिटी की स्थापना गौतम बुद्ध नगर है। बुंदेलखंड में रक्षा इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्लस्टर है। लखनऊ, उन्नाव, कानपुर जोन में मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्लस्टर। उत्कृष्टता केंद्र की कुल परियोजना, देखिए यही सब एग्जाम में पूछे जा सकने वाले पॉइंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना इतना तथ्य कौन कौन से क्लस्टर हैं। उत्कृष्टता केंद्र की कुल परियोजना लागत का पच्चीस प्रतिशत राज्य सरकार द्वारा और शेष पचहत्तर जो परसेंट होगा भारत सरकार और संबंधित उद्योग संघ द्वारा वहन किया जाएगा। इस नीति के तहत पूंजी उत्पादन सरकार द्वारा गठित समिति की मूल्यांकन के आधार पर प्रदान किया जाएगा। 200 करोड़ रुपए तक के स्थिर पूंजी निवेश पर 15 प्रतिशत पूंजी उपादान है, अधिकतम 10 करोड़ रुपए है। वहीं 200 करोड़ रुपए से 1000 करोड़ रुपए तक के स्थिर पूंजी निवेश पर 15 प्रतिशत और अधिकतम 150 करोड़ रुपए। तीन वार्षिक किस्तों में उपादान के उत्पादन क्या है आरंभ होने के बाद। एक हजार करोड़ रुपए से अधिक स्थिर पूंजी निवेश पर अतिरिक्त दस प्रतिशत पूंजी उत्पादन अधिकतम सौ करोड़ रुपए, तो जिसमें कि ढाई सौ करोड़ है और पाँच वर्ष इसको जो है पाँच वार्षिक किस्तों में देय होगा, जबकि जब इकाई अपनी कुल क्षमता की कम से कम अस्सी प्रतिशत उत्पादन क्षमता प्राप्त कर ले। अगला है भूमि संबंधी उपादान से संबंधित क्या है भाई, तो मध्यांचल एवं पश्चिमांचल क्षेत्र में सरकारी अभिकरण से भूमि खरीदने पर तत्समय प्रचलित सेक्टर दरों पर 25 प्रतिशत क्या है भूमि उपादान किया जाएगा। और बुंदेलखंड एवं पूर्वांचल क्षेत्र के लिए उपादान कितना है पच्चीस पचास प्रतिशत है, दो गुना। जबकि भूमि उपादान कुल परियोजना लागत की साढ़े सात प्रतिशत या पचहत्तर करोड़ रुपए जो भी कम हो वो वहाँ पर जो है यह प्रदान किया जाएगा। इस नीति निवेश की अन्य सुविधाएं भी प्रदान की गई हैं, जैसे कि समस्त ई एस डी एम इकाइयों को अधिकतम 10 वर्षों के लिए इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी से 50% तक छूट प्रदान की गई है। 200 करोड़ रुपए तक निवेश वाली इकाइयों को अधिसूचित बैंकों, वित्तीय संस्थाओं से लिए गए ऋण की ब्याज दर की पर 5% प्रतिवर्ष की ब्याज उपादान की क्षतिपूर्ति प्रतिपूर्ति जो है वो 5 वर्ष तक 1 वर्ष करोड़ रुपए की सीमा भी जो है तक की जाएगी। ठीक है, तो बस देख लीजिए, खास नहीं यहाँ से पूछा जाने वाला है, नीति जरूर पूछ लिया जाएगा, टाइम पीरियड। ठीक है, बाकी आप यहाँ पर एक निगाह से देख सकते हैं, कुछ खास नहीं है। इंपॉर्टेंट यही तिथि है कि यह नीति अधिसूचना की तिथि से 5 वर्षों के लिए मान्य होगी। कितना टाइम पीरियड? 5 वर्ष, that's it. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश स्टार्टअप नीति 2020 है। उत्तर प्रदेश स्टार्टअप नीति 2020 8 जुलाई 2020 को राज्य मंत्रिपरिषद द्वारा उत्तर प्रदेश स्टार्टअप नीति 2020 को अनुमोदन प्रदान किया गया, 8 जुलाई 2020 को। इस नीति का टारगेट है कि भारत सरकार द्वारा संचालित राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग के अंतर्गत प्रदेश को 3 शीर्ष राज्यों में लाना है और प्रदेश में 100 इंक्यूबेटर्स तथा राज्य के प्रत्येक जनपद में कम से कम एक इंक्यूबेटर की स्थापना। स्टार्टअप के लिए कम से कम 1 मिलियन वर्ग फुट इंक्यूबेशन या एक्सीलरेशन स्थान का विकास सहायता, राज्यों में कम से कम 10,000 स्टार्टअप की स्थापना की अनुकूल इकोसिस्टम का सृजन, स्टेट ऑफ आर्ट उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना तथा भारत की सबसे बड़े इंक्यूबेटर की स्थापना लखनऊ में किया जाना। यही एग्जाम के तथ्य से एग्जाम की पूछा जाता है। नीति के तहत भारत की सबसे बड़े इंक्यूबेटर की स्थापना कहाँ की जाएगी? लखनऊ में। यही इंपॉर्टेंट तथ्य है आपके एग्जाम के लिए। और यह नीति भी क्या है, 5 वर्षों के लिए वैध होगी। ज्ञातव्य है कि उत्तर प्रदेश वर्तमान उत्तर प्रदेश में वर्तमान में उत्तर प्रदेश सूचना प्रौद्योगिकी एवं स्टार्टअप नीति 2017 प्रचलन में है, जिसकी परिकल्पना सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र की स्टार्टअप इकाइयों की दृष्टिगत की गई थी। बाकी आने वाले तथ्य में कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, आप एक सरसरी निगाह से देख सकते हैं कि सरकार के प्रयासों के फलस्वरूप वर्तमान में उत्तर प्रदेश से 1800 से अधिक स्टार्टअप इकाइयाँ क्या हैं, पंजीकृत हुई हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बाकी जो योजनाएं बताई हैं उनको जरूर एक बार सभी को देख लेना अच्छे से और इम्पोर्टेंट फैक्ट एक नोट पर बना के लिख लेना है। स्टार्टअप इकाइयों के वित्त पोषण के लिए सिडबी के साथ 1000, किसके साथ? सिडबी के साथ 1000 करोड़ रुपए की स्टार्टअप फंड तथा यूपी एंजल नेटवर्क की स्थापना की गई है तथा इंक्यूबेटर्स और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए एक समर्पित ऑनलाइन पोर्टल भी आरंभ किया गया है। यह नीति प्रदेश के युवाओं को रोजगार आकांक्षी के बजाय रोजगार प्रदाता के रूप में ढालने में सहायक होगी और इससे प्रदेश में लगभग 50,000 व्यक्तियों को प्रत्यक्ष एवं 1 लाख व्यक्तियों को अप्रत्यक्ष रोजगार सृजित होने की क्या है, संभावना है।
अगला है आपका उत्तर प्रदेश वेब मीडिया नीति 2016 में संशोधन किया गया है। तो पाँच फरवरी 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस नीति में संशोधन से संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है। वर्ष 2016 में प्रख्यापित उत्तर प्रदेश वेब मीडिया नीति का मुख्य उद्देश्य न्यूज़ वेबसाइट पोर्टल को शासकीय विज्ञापन प्रदान किए जाने का नियमन है। संशोधित नीति में प्रादेशिक प्राथमिकताओं की समावेश हेतु यथा आवश्यक संशोधन किए गए हैं। प्रदेश सरकार की नीतियों, उपलब्धियों तथा कल्याणकारी योजनाओं का प्रचार प्रसार किए जाने के निमित्त वेबसाइट को उनके दो वर्ष के प्रदर्शन के आधार पर सूचीबद्ध किया जाएगा। विज्ञापन एवं दृश्य प्रचार निदेशालय की नीतियों के अनुसार वेबसाइटों को विज्ञान प्रदान विज्ञापन प्रदान करने हेतु हिट्स की संख्या को 2.5 लाख से घटाकर 0.5 लाख कर दिया गया है। वेबसाइट की गणना अंतर्राष्ट्रीय स्वीकृति एवं विश्वसनीयता थर्ड पार्टी टूल्स यानी गूगल एनालिटिक्स, कॉम स्कोर आदि जो है उनके द्वारा की जाएगी तथा गणना का आधार यूनिक यूजर होगा। वेबसाइट की पांच श्रेणियां बनाई गई हैं। विज्ञापन निर्गत किए जाने हेतु वेब माध्यम को है ना, ये सब चीज़ें आप पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर, कुछ खास यहाँ से आपसे पूछा बिल्कुल नहीं जाना है। अगला है आपका उत्तर प्रदेश कृषि नीति है, तो कृषि से रिलेटेड है, है ना, gram samaj से संबंधित तथ्य, इनको आप एक बार जरूर देख लो कि 10 सितंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश कृषि नीति 2019 को लागू करने की हेतु मंजूरी प्रदान की गई है। इस नीति का जो लक्ष्य है वो राष्ट्रीय कृषि नीति के लक्ष्यों को प्राप्त करना है। इस नीति का मुख्य उद्देश्य किसानों की आय में वृद्धि करना है, कृषि क्षेत्र में निर्यात को बढ़ाना है, अंतर्राष्ट्रीय बाजार का आकलन करना है, उसके प्रबंधन से संबंधित बाधाओं को दूर करने हेतु संस्थागत कार्यप्रणाली बनाना है। साथ ही इंपॉर्टेंट तथ्य इसमें यह है कि उत्तर प्रदेश जो कृषि नीति 2019 है, इसका लक्ष्य ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि कृषि निर्यात को वर्ष 2024 तक दोगुना करने का लक्ष्य है। That's it, important तथ्य। जबकि आय किसानों की आय को दोगुना करने का लक्ष्य 2022 तक है और कृषि निर्यात को दोगुना करने का लक्ष्य क्या है 2024 तक। यह एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू इतना इफेक्ट इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ कहानियाँ इंपॉर्टेंट नहीं है। साथ ही इस नीति के तहत एक इंपॉर्टेंट तथ्य ये याद रखना है कि यह नीति 50 से 100 हेक्टेयर क्षेत्र में संकुल रूप से खेती का प्रस्ताव करती है, जहां विदेशी की मांग पर फसलों का उत्पादन किया जाएगा और उन देशों को ही इन फसलों का निर्यात भी किया जाएगा। That's it. आगे बढ़ते हैं। अगली जो नीति है वो है उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक वाहन मैन्युफैक्चरिंग नीति 2019। तो 6 अगस्त 2019 को इसको जो है मंजूरी प्रदान की गई है सरकार के द्वारा और यह नीति जो है उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश एवं रोजगार प्रोत्साहन नीति 2017 की पूरक के रूप में तैयार की गई है। प्रदेश में पहली बार इलेक्ट्रॉनिक वाहन के द्वारा विद्युत आधारित गतिशीलता पर ध्यान केंद्रित करते हुए नीति बनाई गई है। प्रदूषण को कम करने तथा इलेक्ट्-, इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को प्रोत्साहित करने हेतु राज्य सरकार द्वारा यह नीति क्या है प्रख्यापित है। याद रखना उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक वाहन मैन्युफैक्चरिंग नीति 2019 कब 2019 में मंजूरी मिली। कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं। आगे बढ़ते हैं। पर्यटन नीति 2018 है।
यह सब पीसीएस में लिखने वाले फैक्ट होते हैं। एक सरसरी निगाह से देख लो, उत्तर प्रदेश सरकार ने पर्यटन की असीम संभावनाओं को मद्देनजर रखते हुए प्रदेश पर्यटन नीति 2018 को जो है जितनी भी नीतियां आप देख रहे होंगे कि पाँच वर्ष के लिए जो है ये लागू की गई है। प्रदेश की शीर्ष पर्यटन राज्य के रूप में स्थापना, जनसाधारण की उद्यमशीलता को प्रोत्साहन एवं पर्यटन के माध्यम से सतत एवं समावेशी विकास के उद्देश्य से उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018 प्रख्यापित की गई है। बाकी कुछ खास नहीं इंपॉर्टेंट है। हाँ, इस नीति में यह भी प्रावधान है कि किसी विकास क्षेत्र में यदि कोई पुरानी हेरिटेज संपत्ति हेरिटेज होटल में परिवर्तित की जाती है तो संबंधित विकास प्राधिकरण द्वारा ऐसी परिवर्तित की गई संपत्ति की भू उपयोग को हेरिटेज होटल की संज्ञा प्रदान करते हुए भू उपयोग परिवर्तन शुल्क में शत प्रतिशत छूट प्रदान की जाएगी। साथ ही जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट तथ्य ये है कि इस नीति के तहत यानी उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018 का जो मुख्य तथ्य ये है कि सालाना पाँच हजार करोड़ रुपए का नया निवेश तथा पाँच लाख रुपए प्रत्यक्ष व परोक्ष रोजगार के अवसर प्रदान करना, दैट्स इतना उद्देश्य। आगे कुछ इंपॉर्टेंट नहीं फैक्ट, आगे बढ़ते हैं। और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति जो है 2018, इसमें क्या है कि इसका जो लक्ष्य है वो आगमन में सालाना 15% और विदेशी पर्यटकों की संख्या में 10% वृद्धि का लक्ष्य है। तो ये भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है। बाकी अगला फैक्ट है कि प्रदेश में एक लाख पर्यटकों को राष्ट्रीय पार्क तथा वन्यजीव विहारों की तरफ आकर्षित करना, कुछ खास नहीं इंपॉर्टेंट, लेकिन आगमन में 15% सालाना और जबकि पर्यटकों की संख्या में विदेशी 10% वृद्धि करने का लक्ष्य, इसको जरूर याद रखना। बाकी कुछ खास इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है जो कि आपसे एग्जाम में पूछा जाने वाला हो, है ना। उत्तर प्रदेश में पर्यटन विभाग द्वारा वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी में पर्यटन नीति की घोषणा की गई थी, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट, इसको याद रख सकते हैं। इसके साथ ही वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे की पर्यटन नीति में सात परिपथ पर्यटन विकास हेतु चिन्हित जो किए गए थे वो कौन-कौन से थे, तो इसमें आप देखेंगे ब्रिज परिपथ है जिसकी अंतर्गत मथुरा, वृंदावन, आगरा तथा श्री कृष्ण की लीलाओं से जुड़ा क्षेत्र है। बुंदेलखंड परिपथ में झांसी, ललितपुर, देवगढ़, कालिंजर, बुंद चित्रकूट और निकटवर्ती जो क्षेत्र होंगे। तो ब्रिज, बुंदेल और बौद्ध परिपथ जिसमें भगवान बुद्ध से जुड़े पवित्र स्थल हैं। विंध्य पर्वत में विंध्याचल और सोनभद्र से जुड़ा क्षेत्र होगा। अवध में लखनऊ, प्रयागराज व उनके मध्य का क्षेत्र होगा। वहीं वन इको एवं साहसिक पर्यटन परिपथ में प्रदेश में स्थित वन्य जीव अभ्यारण्य, वन विहार, इको टूरिज्म स्थल आदि होंगे। जल विहार परिपथ में देखेंगे तो ऐसे क्षेत्र जहाँ जल क्रीड़ा की संभावनाएं हैं, तो ये सात पथ रहे हैं, इनको याद एक बार सरसरी निगाह से देख लो, कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2016 के तहत उपयुक्त श्रृंखलाओं निम्नलिखित परिपथ जोड़े गए हैं।
कौन कौन से हेरिटेज आर्क है, जिसमें आगरा, लखनऊ, वाराणसी परिक्षेत्र है, महाभारत परिपथ है, रामायण परिपथ है, जैन परिपथ है, सूफी परिपथ, स्वतंत्रता संग्राम परिपथ है ना। तो इनको आप एक बारी सर से निगाह से देख लेना। आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका उत्तर प्रदेश नगरीय परिषद किराएदारी विनियमन अध्यादेश 2021। तो इसके अंतर्गत क्या हुआ, 18 अप्रैल 2021 को राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने उत्तर प्रदेश नगरीय परिषद किराएदार विनियमन अध्यादेश 2021 को क्या है मंजूरी प्रदान कर दी है, जिससे यह तत्काल प्रभाव में लागू हो गया है। अध्यादेश ही है, जानते हैं आर्टिकल नंबर 213 के तहत जो है राज्यपाल अध्यादेश पारित करते हैं। इसका उद्देश्य किराएदारों और मकान मालिकों के बीच होने वाले विवादों को कम करना है। इस नए अध्यादेश को लागू होने के बाद अब कोई मकान मालिक बिना अनुबंध यानी रेंट एग्रीमेंट के किराएदार नहीं रख सकेगा। इस अध्यादेश में विवादों को सुलझाने के लिए किराएदार, किराया प्राधिकरण और किराया न्यायाधीश की अधिकार जो है वो न्यायाधिकरण की स्थापना का प्रावधान भी किया गया है। नए नियमों के तहत सालाना आवासीय परिसर में मात्र पाँच प्रतिशत तक ही किराए में बढ़ोतरी की जा सकती है, जबकि गैर आवासीय यानी हॉस्टल या लॉज है उसके लिए बढ़ोतरी जो है अधिकतम सात प्रतिशत है सालाना। अगला है आपका उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपर्क धर्म संपरिवर्तन अध्यादेश, जो काफ़ी चर्चा में रहा है। तो 24 नवंबर 2020 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन अध्यादेश 2020 को मंजूरी प्रदान की गई है। नाम क्या है? उत्तर प्रदेश विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन अध्यादेश। यह अध्यादेश ऐसे धर्म परिवर्तन को एक अपराध की श्रेणी में लाकर प्रतिसिद्ध करता है जो मिथ्या निरूपण, बलपूर्वक, असम्यक प्रभाव, प्रपीड़न, प्रलोभन या अन्य किसी कपट रीति से या विवाह द्वारा एक धर्म से दूसरे धर्म में परिवर्तन के लिए किया जा रहा है। इसमें शादी करने के लिए बलपूर्वक या धोखा देकर अथवा दबाव डालकर कराए जाने वाले धर्म परिवर्तन के मामले में अधिकतम कितना है? दस वर्ष की सजा का प्रावधान किया गया है। तो यही आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, दस वर्ष की सजा। अगर कोई व्यक्ति यदि साबित नहीं कर पाता है कि महिला का धर्म परिवर्तन किसी दबाव, धोखे या लालच में अथवा महज शादी के लिए नहीं कराया गया है, तो ऐसी स्थिति में उसे पंद्रह हजार रुपये जुर्माने के साथ एक से पाँच वर्ष तक की सजा हो सकती है। तो ये भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है। अगला है कि अगर महिला अवयस्क अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति की है तो इस दशा में कारावास कम से कम तीन वर्ष और अधिकतम दस वर्ष का होगा और जुर्माने की राशि पच्चीस हजार रुपया होगी। वहीं पर सामूहिक धर्म परिवर्तन के संबंध में कारावास कम से कम तीन वर्ष और अधिकतम दस वर्ष तक होगा और जुर्माने की जो राशि है वह पचास हजार रुपये से कम नहीं होगी किसी भी हाल में। साथ ही साथ इस अध्यादेश के अनुसार धर्म परिवर्तन के इच्छुक होने पर विहित प्रारूप पर जिला मजिस्ट्रेट को दो महीने पहले सूचना दो, उसके बाद शादी करो। इसका उल्लंघन किए जाने पर छः माह से तीन वर्ष तक की सजा और दस हजार रुपये के जुर्माने का भी प्रावधान किया गया है। अगला है उत्तर प्रदेश गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश 2020।
तो 9 जून 2020 को उत्तर प्रदेश मंत्रिपरिषद द्वारा उत्तर प्रदेश गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश 2020 के प्रारूप को स्वीकृति प्रदान की गई है और 11 जून 2020 को इसे राज्यपाल द्वारा प्रख्यापित किया गया है। इसका उद्देश्य उत्तर प्रदेश गोवध निवारण अधिनियम कब का है? 1955 को और अधिक संगठित और प्रभावी बनाना है। तो याद रखना, एग्जाम में अगर पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश गोवध निवारण अधिनियम कब का है तो 1955 का है। तथा गोवंशीय पशुओं पशुओं की रक्षा और गोकशी की घटनाओं से संबंधित अपराधों को पूर्णतः रोकना है। ज्ञातव्य है कि 6 जनवरी 1956 ईस्वी को उत्तर प्रदेश गोवध निवारण अधिनियम 1955 प्रदेश में लागू हुआ था। एक्ट पूछा जाता है कब का है तो याद रखना 1955 का। एग्जाम में अगर पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश गोवध निवारण अधिनियम 1955 को उत्तर प्रदेश में लागू कब किया गया है तो 6 जनवरी 1956 ईस्वी को। दंड एवं जुर्माने में वृद्धि किए जाने हेतु मूल अधिनियम की धारा 8 में संशोधन किए गए हैं। इसके तहत गोकशी की घटनाओं हेतु तथा गोवंशीय पशुओं को शारीरिक क्षतिकारित करने हेतु न्यूनतम 3 वर्ष तथा अधिकतम 10 वर्ष तक के कठोर कारावास का प्रावधान किया गया है। साथ ही जुर्माने की राशि जो है वो न्यूनतम 3 लाख रुपए तथा अधिकतम 5 लाख रुपए तक करने का प्रावधान किया गया है। अगला टॉपिक है आपका तथ्य है दैट इज उत्तर प्रदेश लोक स्वास्थ्य एवं महामारी रोग नियंत्रण अध्यादेश 2020। तो मई 2020 में प्रख्यापित इस अध्यादेश में कोविड नाइन्टीन की रोकथाम एवं बचाव में लगे हुए कर्मियों यथा जैसे कि स्वास्थ्य सेवा कर्मी हैं, पुलिस प्रशासनिक तथा अन्य कर्मियों के विरुद्ध हमला करने तथा आपत्तिजनक बर्ताव वाले के विरुद्ध दंड का प्रावधान किया गया है। साथ ही रोगग्रस्त व्यक्तियों द्वारा स्वयं के रोग को छिपाने, इलाज से बचने तथा अस्पताल से भागने पर भी दंड का प्रावधान किया गया है। अगला है उत्तर प्रदेश लोक तथा निजी क्षति वसूली नियमावली 2020। तो 6 मई 2020 को उत्तर प्रदेश मंत्रिपरिषद ने उत्तर प्रदेश लोक तथा निजी संपत्ति क्षति वसूली अध्यादेश 2020 की धारा 26 के प्रावधानों के अधीन बनाई गई उत्तर प्रदेश लोक तथा निजी संपत्ति क्षति वसूली नियमावली 2020 को अनुमोदित कर दिया। इस नियमावली में हड़ताल, बंद, दंगों तत्संबंधी लोक अशांति तथा प्रतिवादों के दौरान लोक तथा निजी संपत्ति की क्षतियों की वसूली करने और जुर्माना अधिरोपित करने तथा संपत्ति के संबंध में हुई क्षतियों का अनुसंधान करने हेतु दावा अधिकरण का गठन करने तथा तत्संबंधी प्रतिकर अधिनिर्णीत करने हेतु नियम बनाए गए हैं। तो ये रहे पूरे के पूरे आपके चैप्टर नंबर 6, यहाँ तक पूरा का पूरा वो कंप्लीट हो जाता है। तो जो प्रमुख योजनाएं हैं, साथ ही साथ प्रमुख पॉलिसियां हैं, उनका टाइम पीरियड क्या है, उनका उद्देश्य क्या है, इन सभी को ज़रूर याद रखना। ठीक है दोस्तों, तो काफ़ी लंबा चैप्टर रहा है, कम से कम 25 पेज का रहा है, तो काफ़ी इम्पोर्टेंट भी रहा है क्योंकि उत्तर प्रदेश ग्रामीण संबंधित जो योजनाएं हैं केंद्र और सेंटर की, उनको इंक्लूड किया गया था। तो अच्छे से रिवाइज कीजिएगा। मिलते हैं किसी और चैप्टर के साथ किसी और लेक्चर में। Thanks for watching, God bless you all.